हेलो दोस्तों, मैं Ashwini Sharma स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। और आज हम लोग सॉल्यूशन के सीरीज में DSMS का अगला पेपर सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो आइए ध्यान से हम लोग समझते हैं कि एक मैंने जो पेपर आज का ले रखा है आप लोग को समझाने के लिए, वो 2019 में आया हुआ पेपर है। बहुत ही अच्छा लगा, लगभग सारे टॉपिक इसमें कवर किए गए हैं। This is why मैंने इसको ले लिया आज। तो चलिए ध्यान से देखते हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें आपको सीखने को मिलने वाली हैं। और बहुत अच्छा पेपर है, सॉल्यूशन बहुत अच्छा किया गया है इसमें। तो ध्यान से समझिए ज़रा कि इसमें क्या-क्या करना है। सबसे पहला क्वेश्चन जो हम लोगों को दिया गया है, एक अनुरोध मैं आप लोगों से करना चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने लेक्चर्स DSMS के नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उनको देख लीजिए, क्योंकि जिन्होंने देखा है वो अच्छी तरह से जानते हैं कि कितना ईजी है पेपर उनके लिए। लगभग सारे, मतलब आपका अगर आपने अभी तक आपको DSMS में ये भरोसा नहीं होगा कि आप पास कर सकते हैं कि नहीं, तो अगर आपने पूरा लेक्चर देख लिया है तो आप कम से कम 40 प्लस नंबर लाने की हैसियत रखते हैं, अगर केवल आपने पूरा लेक्चर देख रखा है तो भी, ठीक है। 40 प्लस नंबर लाने की हैसियत रखते हैं अगर आपने पूरा लेक्चर देख रखा है, आप आराम से ला सकते हैं नंबर। तो I hope lecture सबने देख ही लिया है, लेकिन नहीं देखा है तो पहले उसको कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। सबसे पहला क्वेश्चन हम लोगों से कह रहा है, अच्छा लिखा है पहले में कि सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सभी प्रश्नों में हमें लगता है दो क्वेश्चन है और पाँच गुणा दो यानी दस नंबर का ये क्वेश्चन है। चलिए इसको देख लेते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि नवीनतम भारतीय मानकों के अनुसार संरचनात्मक इस्पात यानी स्ट्रक्चरल स्टील हेतु आवश्यक भौतिक गुण क्या है। अच्छा, मैंने जब पहला लेक्चर DSMS का बताया था तो स्टील की प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताया था, जिसमें मैंने फिजिकल और साथ-साथ केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में भी हमने बात की हुई थी, ठीक है। तो अगर आप उनको देखे होंगे तो अच्छी बात है, नहीं तो चलिए हम लोग याद दिलाते हैं इनकी क्या फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं जिनके बारे में वो बात कर रहा है। सबसे पहले चीज़ होती है, मैंने आपको सब याद दिला दूँ, मैंने बोला था आपको कि जो प्रॉपर्टी है उसमें जो भी प्रॉपर्टी होती है, पहले तो ये जान लीजिए कि वो जो IS लिया जाता है वो 2062 यानी 2062 के अकॉर्डिंग लिया जाता है, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग। और इसका लेटेस्ट संशोधन जो आपके बुक में लिखा नहीं है इसमें, लेकिन 1992 में किया गया था, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है, इसमें ये चीज़ यहाँ पर लिखी गई है, ध्यान दीजिएगा आगे। लेकिन आपको पहले क्वेश्चन में जो यहाँ पर बात की गई है उसमें ऐसा कुछ मेंशन नहीं किया गया। चलिए कोई बात नहीं, आप इसको लिखते समय में सही ध्यान देखेंगे, लिखेंगे ऐसे कि जो स्ट्रक्चरल स्टील होता है उसके सारे गुण लगभग भौतिक गुण या रासायनिक गुण जो भी गुण है वो दो हज़ार बासठ और उन्नीस सौ बानवे के अनुसार लिए जाएंगे, ठीक है।
उसके आगे आप बताएंगे उनके भौतिक गुण कौन कौन से हैं। जैसे उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी में सबसे पहला जो गुण आता है वो होता है घनत्व उसका। मैंने वीडियो बनाते समय ही आपको बता दिया था, इसकी डेंसिटी जो होती है अठहत्तर सौ पचास के जी पर क्यूबिक मीटर होती है। चाहे अठहत्तर सौ पचास के जी का है, चाहे अठहत्तर दशमलव पाँच किलो न्यूटन का है, दोनों बात एक ही है, ठीक है ना। डेंसिटी का मान ग्राम पर सीसी में भी यहाँ लिखा हुआ है, आप वो भी लिख सकते हैं। ये एक प्रॉपर्टी। फिजिकल प्रॉपर्टी का मतलब होता है उसका बाहर से जो प्रॉपर्टी है और कुछ उसके बनावट में जो केमिकल कंपोजिशन होता है। तीन तरह की प्रॉपर्टी होती है दोस्तों स्टील की। पहला कौन सा होता है? फिजिकल प्रॉपर्टी, दूसरा होता है केमिकल प्रॉपर्टी, और तीसरा उसका आप ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टी कह सकते हैं। ज्योमेट्रिकल मतलब उसके जो आकार है सेक्शन के, उनकी प्रॉपर्टी, जैसे उसका यंग मॉडुलस, उसका रेडियस ऑफ जायरेशन, ये सब उसकी के, जो ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टी में आते हैं, ठीक है। फिजिकल मतलब हुआ उस आयरन की प्रॉपर्टी जिससे वो बनाया गया है, ठीक है। तो चलिए घनत्व में सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि घनत्व इसका आपने बात कर लिया अठहत्तर सौ पर, कुछ नहीं इसमें याद करना, और ये ज़्यादातर लोगों को याद होगा भी मुझे जहाँ तक मालूम है, ठीक है। तो फिर से हमने याद कर लिया कि ये अठहत्तर सौ पचास के जी होता है। इसका रेखीय प्रसार गुणांक यानी अल्फा जो होता है ये सबको अच्छे तरीके से याद है, और मैंने बताया भी अपने पहले लेक्चर में DSMS के कि twelve into ten power six पर डिग्री सेल्सियस। अच्छा ये सिक्स नहीं होगा, ये माइनस सिक्स होगा, ठीक है ना। यहाँ पे इसने गलत लिखा है, twelve into ten power minus six होता है पर डिग्री सेल्सियस इसका रेखीय प्रसार गुणांक। इसको सही कर लीजिएगा ज़रा आप लोग, ये माइनस सिक्स रहेगा, ठीक है। आगे देखिएगा यंग मापांक, यंग मॉडुलस या यंग मापांक, इसका यंग मॉडुलस ई के बारे में मैंने विस्तार से बात आरसीसी में भी की थी कि यंग मॉडुलस जो ई होता है, ई किसी पदार्थ की स्टीफनेस को दिखाता है, ठीक है। और इस पर बात आरसीसी में भी मैंने बहुत ज़्यादा की है और स्टील में भी की है किसी पदार्थ के ई के बारे में, ज़रूर नहीं कि केवल स्टील के ई के बारे में ही मैं बात कर रहा हूँ। तो वहाँ से आप इसको समझ सकते हैं कि यंग मॉडुलस क्या है। और स्टील का यंग मॉडुलस सबको याद होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए भी कि two into ten power five, अगर आप टू पॉइंट जीरो फोर से टू पॉइंट वन एट नहीं याद रख पाते हैं तो आप सीधे two into ten power five newton per square M M इसको कह सकते हैं। Two into ten power five newton per square M M लिखते हैं तब भी गलत में नहीं माना जाएगा इसको, ठीक है। देखिए यहाँ नीचे लिखा भी गया कि इसे सामान्यतः इतना ले लिया जाता है। अच्छा, दृढ़ता मापांक क्या होता है? Modulus of rigidity. Modulus of rigidity को याद है हम लोग जी से दिखाते थे, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी जी होती थी। जी का मतलब होता है जिसको सीयर मॉडुलस भी बोलते थे हम लोग, ठीक है। ये जो आपने सोम पढ़ा होगा तो आपने उसमें ई, जी, के और एक आता था भाई उसका म्यू, ये चार इलास्टिक कांस्टेंट होते थे, उनके बारे में आपने पढ़ा होगा। हर मटेरियल के चार इलास्टिक कांस्टेंट होते हैं, कम से कम चार तो होते ही हैं, ठीक है। तो उन्हीं के बारे में ये बातें हैं।
ये इसमें ई और जी की वैल्यू बहुत मायने रखती है, जबकि के, अच्छा ये किसी भी मटेरियल के लिए है तो ई और जी ज़्यादातर सॉलिड चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखती है, ठीक है। म्यू भी मायने रखता है लेकिन ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है इसकी। के जो है वो ज़्यादातर जहाँ पे बल्क फोर्स लगते हैं, हाइड्रोस्टैटिक फोर्स लगता है, वहाँ पे काम आता है। तो गैसों और लिक्विड वाले मटेरियल के लिए के ज़्यादा उपयोगी है, ठीक है। तो ई और जे जो होता है, ई और जी जो होता है वो किसके लिए हमारा, सॉलिड के लिए, और उसी का ज़्यादा यूज पड़ता है, ठीक है। तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी पूरी तरीके से। तो चलिए आप लोग, हम लोग अब इसको देखते हैं। अच्छा, rigid modulus, modulus of rigidity भी आप समझ गए कि क्या होता है इसका। अब एक चीज़ जान लीजिएगा, इसमें बोला गया है कि केवल, अच्छा क्वेश्चन में पूछा गया था कि नवीनतम के अनुसार संरचनात्मक स्टील के भौतिक गुण क्या है, केवल भौतिक गुण को समझाना था क्वेश्चन में, ठीक है। तो भौतिक गुण आपके ये तीन आपने समझा दिए, लेकिन इसका आगे देखिए तालिका में इसका ग्रेडिंग किया गया है। कोई ज़रूरत नहीं थी खास ग्रेडिंग की आपको, ठीक है। ग्रेडिंग की क्यों खास ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि ये ग्रेडिंग इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी से लेना देना इसका कुछ नहीं है। ग्रेड दिखा दीजिए, यहाँ तक का काम चलेगा, इसको दिखा देंगे तो क्वेश्चन अच्छा माना जाएगा आपका, ठीक है। लेकिन आगे जो चीज़ें इसने कर दी हैं, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ क्या क्या नहीं करना था आपको। देखिए ये ग्रेड में इसमें इनकी न्यूनतम सामर्थ्य जो यहाँ पर लिखा गया है फोर टेन एम पी ए, मतलब चार सौ दस न्यूटन पर स्क्वायर एम एम होगी। मैं आपको एक सिंपल सी बात बता दूं, ये कौन सी सामर्थ्य है इसकी, ये इसकी रप्चर स्ट्रेंथ की बात कर रहा है, ठीक है ना। एक चीज़ जान लीजिए, एक होता है स्ट्रेंथ किसी भी स्टील का एफ यू और एक होता है उसका strength F Y. F Y ज़्यादातर स्टील का जो है ना वो 250, 240, 230 के आसपास होता है। एफ यू जो है ना वो 415 तक चला जाता है या 410 तक चला जाता है। तो ये एफ यू का मतलब होता है वो जहाँ पे स्टील जाके ब्रेक कर जाती है। एफ यू मतलब बेसिकली अल्टीमेट स्ट्रेस की बात कर रहा है, और वाई यील्ड की बात करता है। यील्डिंग 250 पे ही स्टार्ट हो जाती है, जो लो कार्बन स्टील होती है उसकी बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है, माइल्ड स्टील जिसको बोलते हैं, उस एफ यू दो सौ पचास, एफ वाई दो सौ पचास पे स्टार्ट होती है। चलिए ये जो 410 बोल रहा है इसकी न्यूनतम तनन सामर्थ्य जो बता रहा है, यानी अल्टीमेट इसकी स्ट्रेंथ जो बता रहा है वो बता रहा है यहाँ पे। तो देखिए पूछा है केवल भौतिक गुण, लेकिन यहाँ पर ये आगे भाई साहब ने क्या कर दिया है, रासायनिक संगठन। इसकी ज़रूरत आपको नहीं थी लिखने की, समझ में आ रही बातें, इनकी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन पिछले वाले में जितना लिखा गया वो समझाना पड़ेगा आपको, और साथ-साथ आपको समझाना पड़ेगा। अच्छा एक चीज़ और जान लीजिए, इसको आप दिखा देंगे ग्रेड तो थोड़ा नंबर इजाफा कर जाएगा आपका, नंबर अच्छा मिल जाएगा आपको, ठीक है। और इसमें इनका अर्थ क्या है वो भी समझा दीजिएगा, नहीं समझाएंगे तब भी कोई बात नहीं, आपकी बुक में समझाया नहीं गया, ठीक है। स्टील की जो ग्रेड होती है, जो जिस स्ट्रक्चरल स्टील, जो माइल्ड स्टील में स्ट्रक्चरल स्टील होता है, उसकी ग्रेड ए बी सी तीन होती है, जिसमें से एफ ई चार सौ दस डब्ल्यू ए, चार सौ दस डब्ल्यू बी और चार सौ दस डब्ल्यू सी। अच्छा ये जो ए बी सी ये बता रहा है ना, ये ए बी सी डी जो बता रहा है इसका, ये इसमें केवल कार्बन की घटती हुई मात्रा बता रहा है। कार्बन की मात्रा ए वाले में सबसे ज़्यादा होगी, बी वाले में उससे कम होगी और सी वाले में उससे कम होती है। वैसे तो स्ट्रक्चरल स्टील में कार्बन की मात्रा नियर अबाउट 0.2% लिया जाता है, ये जान लीजिए नियर अबाउट, क्योंकि वैसे भी माइल्ड स्टील में 0.15 से लेकर के 0.3 तक ही होती है कार्बन की मात्रा। तो नियरली हम लोग जो लिया जाएगा वो कितना लिया जाएगा, 0.2%, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसमें भी थोड़ा उतार चढ़ाव, अब किसमें ज़्यादा किसमें कम, तो ए वाले में सबसे ज़्यादा कार्बन होगा, बी वाले में उससे कम और सी वाले में सबसे कम होगा। तो लेकिन फिर अंतर क्या है तीनों की स्ट्रेंथ में? ए वाले में देखिए, किसी भी स्टील में मैंने आपको लेक्चर नहीं सुने हो तो इतना बोलना पड़ रहा है, जिन्होंने लेक्चर सुना उनको ज़्यादा नहीं बोलना पड़ेगा। अच्छा, मैं दो ही सिलेबस सॉल्व कराऊंगा दोस्त, दो ही आपको चल, एक कल मैंने सॉल्व करा दिया था, एक आज सॉल्व करा दे रहा हूँ, फिर और भी कराऊंगा, लेकिन ये दोनों में मैं इतना बोलूँगा ना कि आप सुनेंगे तो आपको पेपर का पूरा आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको देख लीजिए। ए का मतलब होता है हाई कार्बन, मतलब हाई कार्बन नहीं कहेंगे, मतलब इन तीनों कैटेगरी में ज़्यादा कार्बन को ये ऑक्यूपाई करता है, ठीक है। अब इस, इसका अर्थ क्या होगा, इस, इससे क्या नतीजा निकलता है? नतीजा बस इतना है कि इसकी ब्रिटलनेस, इसकी ब्रिटलनेस जो होगी, ब्रिटलनेस हाई होगी बाकियों से, ये हार्ड ज़्यादा होगा इस पर। अच्छा, बाकी हार्डनेस सुधरेगी, स्ट्रेंथ सुधरेगी, लेकिन क्या बिगड़ेगा, इस पर वर्क करने के लिए इसकी ये अच्छा नहीं रह जाएगा। लाइक लोहा बहुत मजबूत जब हो जाएगा ना तो उस पर वर्क करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो वर्क करने के लिए ठीक नहीं रह जाएगा, बाकी हर मामले में ये बाकियों से ठीक होगा। तो एक चीज़ जान लीजिए, कार्बन की मात्रा बढ़ने से ना स्टील के अंदर हार्डनेस बढ़ती है, स्ट्रेंथ बढ़ती है, लेकिन फिर उसको तोड़ना मरोड़ना और उस पर रिवेटिंग करना, उस पर वेल्डिंग करना, ये सब चीज़ें बड़ी मुश्किल होने लगती हैं। इसलिए ज़्यादा कार्बन बढ़ा के स्ट्रेंथ नहीं बढ़ानी चाहिए। लेकिन फिर भी ए ग्रेड वाला जो होता है उसमें कार्बन बाकियों की अपेक्षा ज़्यादा होता है। देख भी सकते हैं ऊपर, आप, आप कैसे ऊपर देखेंगे, यहाँ देख लीजिए, ठीक है। देखिए ए वाले में कार्बन कंटेंट, ये कार्बन कंटेंट दिखा रहा है सी चार सौ दस डब्ल्यू ए में कार्बन कंटेंट पॉइंट टू थ्री है, इसमें पॉइंट टू टू है, उसमें पॉइंट टू जीरो है, ठीक है। तो ये कार्बन का कंटेंट आपको नीचे की तरफ घटता हुआ दिखाई दे रहा है। जितना ज़्यादा कार्बन कंटेंट उतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ उसकी होगी, ठीक है। ये केमिकल कंपोजिशन है दोस्त, आपको ज़रूरत नहीं इसको याद रखने की। देखिए ये सब तालिका वालिका बना करके आपको टेबल सब समझाया हुआ है, इनकी ज़रूरत नहीं थी, आपसे केवल फिजिकल पूछा था, ठीक है। अब चलिए आगे हम लोग देखते हैं कि क्या करना है, ठीक है। नीचे आइए। दूसरा, अच्छा वो अ क्वेश्चन था, यानी पाँच नंबर का वो क्वेश्चन था और दोनों करने थे हम लोगों को। अब ब वाले में देखिए, यानी बी क्वेश्चन में जो कह रहा है अ ब लिखा हुआ है, अब जैसे मन करे इसको एज्यूम कर लीजिए, ए बी हम लोग कर सकते हैं। इसमें देखिए गड़बड़ी यह है कि इंग्लिश वाले वर्जन में थोड़ा और अच्छा रहता है, इसमें क्या गलत है मैं समझा दूँ आपको। देखिए यहाँ ब क्वेश्चन में लिखा गया है रिवेट को लगाने की प्रक्रिया समझाइए, that means what is the process of fitting the rivets, यानी प्रोसेस ऑफ फिटिंग रिवेट्स का मतलब समझ रहे हैं कि क्या प्रोसेस से आप किसी रिवेट को लगाएंगे। ये क्वेश्चन ही एक तरीके से, अच्छा अच्छा पहले देख लीजिए फिर इनका आंसर देख लीजिए जो इन्होंने लिखा है। आगे बोला है रिवेट जोड़ हेतु विशिष्टियाँ क्या है लिखिए, विशिष्टियाँ लिखनी है और जोड़ की प्रक्रिया को समझाना है, ठीक है। तो एक चीज़ आप बताइए, प्रक्रिया मतलब होता है फिटिंग प्रोसेस। इन्होंने क्या समझाया है ज़रा मैं आपको दिखा दूं। लिखा है जोड़ों में रिवेटों की व्यवस्था यानी अरेंजमेंट ऑफ रिवेट्स। ये तो मैंने आपको बताया है क्वेश्चन में, जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो आप मैंने तीन तरह के अरेंजमेंट बताए हैं। एक चेन लाइन रिवेटिंग होती है, चेन लाइन का मतलब एक ही लाइन में सारे रिवेट लगे हों। चेन लाइन होता है, जिगजैग होता है और डायमंड रिवेटिंग होता है। तीन तरह के रिवेट का जिक्र मैंने आपसे किया था और इन्होंने वही रिवेटिंग देखिए यहाँ समझाया है। पहले कौन सा इन्होंने समझाया है, पहले इन्होंने समझाया है श्रृंखला को और फिर विषम को, दो ही समझाया है, लेकिन इसी में विषम में ही डायमंड भी आता है। लेकिन ये समझाना ही नहीं था, ये अरेंजमेंट है ना। क्वेश्चन में क्या बोला गया है देखिए यहाँ पर फिर से मैं एक चीज़ आपको आगाह कर दूं कि आप अंग्रेजी ज़रूर पढ़ लिया कीजिए दोस्त। देखो अंग्रेजी में क्वेश्चन लिखो चाहे मत लिखो आंसर, लेकिन क्वेश्चन को इंग्लिश में पढ़ जरूर लिया करो, क्योंकि आपके क्वेश्चन पेपर में साफ तौर पर लिखा होता है कि कोई भी डेटा मिसमैच होने पे या क्वेश्चन की भाषा में परिवर्तन में इंग्लिश वाले को प्रेफरेंस दी जाएगी। तो बताइए आप हिंदी में आप क्वेश्चन पढ़ रहे हैं कि रिवेट लगाने की प्रक्रिया समझाइए, what is the process of fitting a rivet. अब प्रोसेस के आधार पे अगर मैं होता और इस हिंदी के माध्यम से मुझे आंसर देना होता तो मैं लिखता कि किसी भी रिवेट को फिट करने की दो तरह की प्रक्रियाएं होती हैं, पहला कोल्ड रिवेटिंग, दूसरा हॉट रिवेटिंग, ठीक है। कोल्ड रिवेटिंग का मतलब होता है रिवेट को ठंडा ही रिवेट लेकर के उसका रिवेट का डायग्राम बनाते, प्लेटों के अंदर डाल करके उसको पीट देते, तो उसको कहते हैं कि ये ठंडे तरीके से रिवेट लगाने की प्रक्रिया है, ठीक है। जबकि अगर यही रिवेटिंग आपको गर्म हॉट रिवेटिंग करनी होती तो उस रिवेट को गर्म करके तब करते और उसको हम लोग कहते कि ये हॉट रिवेटिंग कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो I hope आपको रिवेट लगाने की प्रक्रिया में और उसके अरेंजमेंट, प्रक्रिया का मतलब होता है यार what is the process of riveting, और process of riveting is like cold cold riveting और हॉट रिवेटिंग, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग बात करेंगे इसको कि इसमें अरेंजमेंट, जैसा कि इसने आंसर दिया है that is totally wrong I think in case of, अगर इंग्लिश में चेंजिंग नहीं हुई तो, तो ये आंसर गलत लिखा है इसने, ठीक है। तो आप उसको समझिएगा। अरेंजमेंट दूसरी चीज़ होती है, इसके बारे में विस्तार से आपको समझा चुका हूँ। अगर ये पूछता कि किसी भी ज्वाइंट में जोड़ जो लगाए जाते हैं वो कितने तरह से उनको अरेंज किया जा सकता है, यानी लगता कि रिवेट जोड़ में रिवेटों की व्यवस्था को समझाइए, ऐसा हिंदी में लिखा होता तो that is the answer of that question, ठीक है ना। तो अब उस केस में देखिए मैंने समझा दिया ना कि रिवेट लगाने की प्रक्रिया कोल्ड और हॉट है, गर्म करके और ठंडा करके, ठीक है। लेकिन इनकी भी बातें हम सुन लेते हैं, देख लेते हैं कि इन्होंने क्या लिखा है। श्रृंखला रिवेट पद्धति, चेन रिवेटिंग, मतलब देखिए यहाँ पर बताया गया है चेन रिवेटिंग में, देखिए रिवेट क्या है, एक ही लाइन में लगे हैं, एक लाइन में रिवेट, दो लाइन, तीन लाइन, चेन रिवेटिंग हुआ। यहाँ पर देखिए नीचे वाले में भी देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर इन्होंने चेन रिवेटिंग ही की है, लेकिन ट्रिपलिंग कर दिया है, ट्रिपल रिवेटिंग कर दिया है। इन सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं है, सीधा बकवास है, ठीक है ना। आगे लिखा तो है ऊपर कि श्रृंखला रिवेटिंग और विषम रिवेट पद्धति यानी जिगजैग, लेकिन नीचे श्रृंखला रिवेट पद्धति में देखिए नीचे लिखा है अनुदैर्ध्य कैट एक दूसरे के सामने आती है, जबकि विषम रिवेट पद्धति में ऐसा नहीं होता। विषम रिवेट पद्धति का चित्र इनका ढूंढा जाए कहाँ है, देखिए ये विषम रिवेट पद्धति एक तरीके से आ रही है। जैसे ये जो रिवेट पद्धति है ये वाली एक मल्टी तो है ही है, लेकिन इसमें एक के ऊपर एक रिवेट ये भी चेन के रूप में ऐसे तो आ रहा है इस डायरेक्शन में, लेकिन इस डायरेक्शन में एक के ऊपर एक नहीं है। देखिए इस डायरेक्शन में एक के ऊपर नहीं है, तो एक तरह से ये जिगजैग रिवेटिंग हो रही है। लाइक अगर यहाँ से चले तो एक ऐसे आ रहा है, ऐसे आ रहा है, फिर अगर ऐसे होता तो ऐसे, नहीं तो ऐसे इस टाइप से जिग जैग बनाता, ठीक है। तो जिग जैग रिवेटिंग होती है, ये मैंने बत-, पहले ही बताया, ये क्वेश्चन का ये आंसर ठीक है ही नहीं, ठीक है। आप लोग अगर ज़्यादा जानना चाहते हो तो इन सब पर लेक्चर मैं दे चुका हूँ। अब रिवेट जोड़ में विशिष्टियाँ, विशिष्टियाँ या मान्यताएं, ये मैंने कल भी जो पेपर सॉल्व किया था उसमें भी रिवेट जोड़ में मान्यताएं पूछी गई थी। याद करिए कि प्लेटों के बीच घर्षण गणना में नहीं लेते हैं, प्लेटों में प्रतिबल एक का वितरण एक समान होता है, रिवेटों में बंकन प्रतिबल की गणना नहीं की जाती। ये सब मैं कल टॉपिक समझा चुका था। पार्ट वन जिन्होंने नहीं देखा प्लीज़ प्लीज़ जाएँ और देखें, बार बार एक ही चीज़ को डिस्कस करने से टाइम बर्बाद होगा। अगला देखिएगा जरा क्वेश्चन क्या है। अच्छा ए बी और सी दिया हुआ है इसमें, sorry let me see one more time, ये पहले का ही है। सी क्वेश्चन क्या है, ए बी एंड सी, तो यहाँ पर क्या लिखा है, पहले में यार दो ही हैं क्वेश्चन और दस नंबर दिखाए हैं, तो किन्हीं दो भागों लिखा है यार, sorry I I did not notice that. लिखा है यहाँ पे कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो भागों के, यानी तीन क्वेश्चन हैं तो आपको दो हमने डिस्कस कर दिए हैं, तीन, कोई भी दो भाग का आंसर आप दे सकते हैं। और तीसरा वाला क्वेश्चन आपका ये हुआ न्यूमेरिकल। देखिए दो दो क्वेश्चन सीधा सीधा थ्योरी से आया है दोस्त, अगर आपका न्यूमेरिकल नहीं भी तैयार है थ्योरी से ही आप इस पूरे क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन दस नंबर का था और आप चाहें तो दोनों पूरे दस नंबर थ्योरी में लिख सकते थे, लेकिन थ्योरी में क्यों मना करता हूँ कि नंबर अगर आपने गलत ट्रैक, जैसे इसने समझाया है ये साफ गलत लिखा हुआ है, तो इसमें आपकी गलती होने के चांस होते हैं। तो सी वाले में न्यूमेरिकल भी है, अगर आपको न्यूमेरिकल का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो that will be more beneficial, क्योंकि पूरे पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे। बहुत आसान सा भी क्वेश्चन है यार, बहुत आसान है, देखना जरा। एक कोणीय खंड यानी एंगल है I S A fifty fifty into six M M, जिसके ऊपर सिक्सटी किलो न्यूटन का अक्षीय तनन भार आ रहा है, ठीक है। मतलब एक एंगल सेक्शन है वो लगा हुआ है, उसकी साइज ऑलरेडी दे रखी है और उस पर साठ किलो न्यूटन का तनन भार आ रहा है। सीधा बोला कि दस मिलीमीटर मोटी गसेट प्लेट से जोड़ा जा रहा है, रिवेट जोड़ का विकल्पन करें। इससे ईजी तो मुझे लगता है कि कोई क्वेश्चन होगा ही नहीं। अरे एंगल का डिजाइन नहीं करना, एंगल का साइज दिया, बस ये बता दो ना कितना रिवेट लगा के जोड़ दिया जाए। गसेट प्लेट में लगाएंगे तो कितना रिवेट लगा के जोड़ेंगे? अरे इतना रिवेट लगाएंगे कि साठ किलो न्यूटन के लोड पर वो दोनों रिवेट टूटे ना। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, रिवेट वैल्यू निकाल लो और जो साठ किलो न्यूटन है ना उससे उसमें से डिवाइड कर दो। जैसे मान लेते हैं कि इसमें अभी रिवेट का हम लोगों को इसमें देखिए बाईस एम, अच्छा ये भी बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। रिवेट जोड़ के अभिकल्पन में हमको रिवेट का डाया भी नहीं निकालना। अगर नहीं दिया रहता तो प्लेट का मोटाई यहाँ पे देखिए कितना है, यहाँ दिया है ना सिक्स एम एम। प्लेट मतलब जो एंगल जोड़ा जाना है गसेट प्लेट से, उसकी मोटाई सिक्स है। तो आप यहाँ से रिवेट का डाया फाई जो होता है वो अनविन फार्मूला होता है, क्या होता है बताइए, सिक्स पॉइंट जीरो फाइव और अंडर रूट क्या करते हैं आप, टी। यहाँ से आप फाई निकाल भी सकते थे, लेकिन ये बंधु ने हमको और आसानी कर दिया है, बाईस एम एम दे रखा है, तो अच्छी बात है, कोई बात नहीं है। चलिए भाई, इससे बढ़िया चाहिए ही क्या जीवन में, ये सब दे दिया। तो कुछ मत करिए, बस बाईस एम एम के रिवेट का प्रयोग करना है। तो बाईस एम एम के एक रिवेट का निकाल दीजिए कि रिवेट वैल्यू यानी आर we कितना होगा, बताइए। आर भी ऐसे निकाल लेंगे आप, सीधी सी बात है। आर भी मतलब हुआ कि रिवेट वैल्यू, रिवेट वैल्यू क्या होता है बताइए, ये अलग से क्वेश्चन भी पूछा जाता है, what is the rivet value, यानी रिवेट मान क्या होता है। तो आई मैंने आपको पहले ही क्वेश्चन जब पढ़ा रहा था लेक्चर में बताया था कि किसी भी रिवेट की वैल्यू जो होती है वो पी एस और पी बी में जो कम होती है वो ली जाती है, ठीक है ना। बियरिंग में और सीयर में जो कम होता है वो लिया जाता है। पी एस का वैल्यू आप जानते हैं pi by four D square into F S होता है, पी बी की value pi D into T into F B होता है। दोनों में जो कम होता है वो रिवेट वैल्यू हो जाएगी, यानी एक रिवेट जो लोड ले सकता है वो रिवेट वैल्यू होती है, ठीक। तो ये बताइए बाईस एम एम का एक रिवेट अगर मान लेते हैं तीस का लोड लेता है तो फिर टोटल लोड कितना आ रहा है जोड़ पे, कितना आ रहा है बताइए, टोटल जोड़ पे लोड कितना आ रहा है। तो आप कहेंगे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सर आ रहा है साठ किलोमीटर। अगर एक रिवेट तीस संभाल ले तो दोनों रिवेट मिलकर साठ संभाल लेंगे, तो आप आंसर दे देंगे दो। लेकिन आपको आंसर ऐसे नहीं देना, पहले रिवेट निकाल लीजिए, हमने तीस तो अपने समाना है। देखिए जरा नीचे, तो सबसे पहले दिए एफ एस का वैल्यू, देखिए नीचे लिखा है कि दिया है एफ एस बराबर ये, कहाँ दिया है भैया, क्वेश्चन में तो नहीं दिया है, नहीं दिया है, प्रतिबलों के मान लिखा है तो सौ एम पी और तीन सौ एम पी, यानी एफ एस सौ है और एफ बी तीन सौ है। अब आपने अगर DSMS का क्लास नहीं किया, डायरेक्ट इस वीडियो को देख रहे हैं, तो फिर आप जा करके चुल्लू भर पानी लीजिए, हाथ ऐसे करके उसमें, और उसमें पानी भरिए और पानी को मुंह पर मारिए जोर से, जब आँख खुलेगी तो लेक्चर देखिएगा, और लेक्चर दिखने के बाद तब इसमें आइएगा देखने, ठीक है। चलिए तब तक जो लोग पढ़ चुके हैं वो लोग देखें। बहुत अच्छा सा है, एफ एस की वैल्यू दे रखी है, एफ बी की वैल्यू दे रखी है, डी का वैल्यू डायमीटर दे रखा है। बहुत अच्छे, डायमीटर अगर बाईस एम एम है तो ये बताइए कितना हो जाएगा ग्रॉस, तेईस दशमलव पाँच, कोई डाउट नहीं है। अपरूपण सामर्थ्य, एक रिवेट की स्ट्रेंथ निकाला P S pi by four D square F S, निकाल दिया यहाँ से खटाक से, देखिए। और उसके बाद इसने क्या निकाला है देखिए, जब डायग्राम भी बना है मुझे कुछ करना ही नहीं है, बहुत आसान चीज़ है। यहाँ पे पी एस निकल गया। अच्छा यहाँ पर देखिए पी एस की वैल्यू तिरालीस किलो न्यूटन आई है, यानी एक रिवेट तिरालीस किलो न्यूटन का लोड ले सकता है सीयर में। जबकि यहाँ पर एक चीज़ देखिएगा, और पीबी कितना ले सकता है वो भी देख लिया जरा, ये, ये तो लेते हैं भाई तिरालीस। अच्छा व्यवस्था भी देखिए नीचे इसका दिखाया गया है, कितना अच्छा है, डायग्राम भी बना दिया, आप भी बना दीजिएगा कि ये अपने से बनाया है, आपकी आंसर आपका बुक में नहीं दिया, मतलब क्वेश्चन में डायग्राम नहीं है। आप देखिए ये जोड़ा गया है, ये एंगल गैसेट पर से एंगल, दो दो रिवेट लगे, ये कैसे पता चला, अभी कैसे पता चलेगा दो लगेंगे, अभी तो पता चलेगा दो लगेंगे तीन लगेंगे। अभिकल्पन करने का मतलब होता है जोड़ का कि यही बताना कि कितने रिवेट लगेंगे, ठीक है।
तो जो गसेट प्लेट की मोटाई यहाँ पर देखिए 10 एम एम है और कोणी खंड की मोटाई 6 एम एम है। तो यहाँ पर ये दोनों क्यों किया है, दोनों में से जो कम गसेट प्लेट और इनमें जो कम रहता है ना वही पहले पिचकता है, तो हमेशा जो कम वाला है उसको लेंगे, ठीक है। तो पीबी का वैल्यू क्या होता है, D into T into F B. तो देखिए D two into F B यहाँ पर लिखा गया है तेईस दशमलव पाँच। यहाँ टी की जगह छः क्यों लिया, क्योंकि पतला होता है जो उसी को लेते हैं। देखिए यहाँ पर लिया है तो उसका आया था लगभग तिरालीस किलो न्यूटन सीयर में, और पीबी की वैल्यू वैल्यू आ गया है बयालीस दशमलव तीन। तो बताइए दोनों में कौन कम है, रिवेट वैल्यू कौन होगी, पीएस वाली की पीबी वाली? तो आप अच्छी तरह जानेंगे कि वो तिरालीस था और ये बयालीस है पीबी में, तो यही वाला क्या हो जाएगा आपका रिवेट वैल्यू हो जाएगा। मैंने बोला कि एक रिवेट का क्षमता रिवेट वैल्यू यानी बयालीस दस बयालीस किलो न्यूटन, टोटल लोड आ रहा है साठ और एक रिवेट ले सकता है बयालीस, तो रिवेट कितने आ गए एक दशमलव चार दो, तो डेढ़ रिवेट तो लगेगा नहीं, दो ही लगाना पड़ेगा। तो जाहिर सी बात है सीधे नीचे लिखेंगे एन बराबर दो रिवेट प्रयोग किए जाएंगे। यहाँ लिख दिया है, बहुत सुंदर इसने क्वेश्चन को लगाया है। पिछले क्वेश्चन में इन्होंने गलती की थी थ्योरी वाले में, लेकिन न्यूमेरिकल अच्छे से लगा दिया है, तो इस तरह से इसका न्यूमेरिकल सही सॉल्व किया गया, कोई गलती नहीं है इसमें, ठीक है। आगे देखिए, अब अच्छा डायग्राम बना दीजिएगा इसको करने के बाद, दोनों रिवेट देखिए यहाँ पे ऊपर लगा दिए गए हैं, तो आपका बहुत अच्छा हो जाएगा। यहाँ पे दोनों रिवेट अगर आपने लगा दिया है तो कितना अच्छा हो जाएगा, डायग्राम बना दिया है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे डायग्राम ये सब डेटा के अनुसार बनाया गया, आप भी बना देंगे तो नंबर पूरा मिल जाएगा। पाँच नंबर का ये क्वेश्चन था, आसान है, पाँच नंबर में इसीलिए दिया गया है। आगे देखिए अगला, अच्छा पहले में तीन खंड थे, हमने तीनों बता दिया, उसमें दो ही कोई करना था, जो जिसको सही लगे वो कर ले। अगली बात देखिए क्या, निम्नलिखित में से किन्हीं एक भाग का उत्तर दें और एक ही क्वेश्चन दस नंबर का, ठीक है ना। बोला गया है कि तनन स्प्लाइस क्या है, इसका अभिकल्पन किस प्रकार किया जाता है समझाइए। कितना अच्छा है, सीधा सीधा लेक्चर टेंशन स्प्लाइस पर मेरा बना हुआ है। जिन लोगों को ये नहीं समझ में आता है कि DSMS का लेक्चर कैसे देखें, भाई चैनल पर जाओ Civil Tech solution में, उसमें प्लेलिस्ट जाओ, उसमें प्लेलिस्ट में बना है डिजाइन या DSMS प्लेलिस्ट, उसको खोलेंगे, लेक्चर नंबर वन से लेके लेक्चर नंबर थर्टी एट तक अड़तीस लेक्चर हैं। दिन भर में एग्जाम आने वाला है, तीन तीन चार चार लेक्चर देखो, दस दिन में सारा खत्म पूरा, ठीक है। तो उसमें टेंशन स्प्लाइस पर एक सेपरेट लेक्चर पूरा बना हुआ है, ठीक है, उसको देख लीजिएगा, बहुत आसान है। टेंशन स्प्लाइस क्या होता है ध्यान देंगे। टेंशन स्प्लाइस हो यार या कंप्रेशन स्प्लाइस हो, सिंपल सी बात है। स्प्लाइस मतलब होता है जोड़, ठीक है, स्प्लाइस मतलब क्या होता है, जोड़। तो अगर आप एक चीज़ पर ध्यान दीजिए कि जब भी कोई टेंशन मेंबर पर्याप्त लंबाई का ना उपलब्ध हो, पर्याप्त मतलब का ये अगर, अगर मान लीजिए आपको इस तरीके से कोई, मैंने बताया भी है कि अगर कोई ऐसे ट्रस बनानी है, ठीक है, ट्रस ऐसे बनानी है, इस टाइप से, और ये पूरा इतना इतना बड़ा पूरा लंबाई का अवेलेबल आपके पास टाई ना हो, तो आप बताइए क्या करेंगे। एक छोटा टुकड़ा आपके पास, दूसरा एक और टुकड़ा, तो जाहिर सी बात है इनको आपस में जोड़ देंगे। तो जोड़ते समय क्या करना पड़ेगा आपको, अगर आपके पास पूरा बड़ा टुकड़ा नहीं है तो आप क्या करेंगे, आप ऐसे लगा है ये दोनों मान लीजिए, और इन पर सपोर्ट है, एक टुकड़ा ऐसे ले गए, ध्यान दीजिएगा ज़रा, और दूसरा टुकड़ा इसके साथ ऐसे ले आए। अब इनको आपस में रिवेटों से क्या करेंगे बताइए, यहीं पे जोड़ दीजिए, तो हो गया टेंशन स्प्लाइस। लेकिन टेंशन स्प्लाइस ये सही है जो मैंने बनाया है, देखिए अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि दोनों को आमने सामने रहना बड़ा ज़रूरी है। तो हमेशा टेंशन स्प्लाइस में ये ध्यान रखना चाहिए कि जब भी बनाएं तो इनके जोड़ों को आमने सामने ऐसे रखें, ऐसे रखें, ठीक है। और इनके नीचे एक कवर प्लेट, इनके ऊपर एक कवर प्लेट ऐसे लगाएं और इनको कवर प्लेटों से क्या करें, इस टाइप से जोड़ दें। देखिए अब जुड़ गया कि नहीं दोनों आपस में, कवर प्लेटों की मदद से आपस में जुड़ गया इस टाइप से, दोनों आमने सामने रख करके, ठीक है। इनको अगर समझना हो तो इस टाइप से आप समझिए, इनको इन पर रिवेट ऐसे लगा दिए गए हैं, ठीक है, इन पर रिवेट ऐसे लगा दिए गए हैं। बस कहने का मतलब है कि ये ऐसे गया है जब ऐसे, और यहाँ पे इसके सामने दूसरा वाला आया है, रिवेट से जोड़ा गया है। इसमें बस एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है टेंशन स्प्लाइस में। मैं पहले इसको पढ़ देता हूँ जो इसने लिखा है, फिर उसके बाद हम लोग अपनी चर्चा करेंगे, ठीक है। क्या लिखा है देखिए, तनन स्प्लाइस क्या होता है, एक भाग का उत्तर देना, पहला ही क्वेश्चन है टेंशन स्प्लाइस। लिखा गया है कि तनन स्प्लाइस अथवा संबंध पट्टिका तनन उपांग के बट जोड़ में प्रयुक्त आवरण प्लेट, कवर प्लेट और पैकिंग प्लेट होती, ये गलत लिखा गया है। टेंशन स्प्लाइस का मतलब होता है तनन जोड़। जब भी इसमें आप लोग क्या लिखेंगे, ध्यान से सुनिए, सब लोग क्या लिखेंगे, लिखेंगे कि जब भी किसी टेंशन मेंबर का लंबाई पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध ना हो तो दो से अधिक सेक्शन को आपस में जोड़ करके पूरा मेंबर बनाया जाता है और इस व्यवस्था को टेंशन स्प्लाइस कहते हैं, ठीक है, यानी तनन सिरा संधि कहते हैं। इसके लिए हमें क्या विशेष ध्यान रखना पड़ता है कि दोनों मेंबर को आमने सामने रख करके बट जोड़ में जोड़ा जाता है, और बट जोड़ में जोड़ते समय हो सकता है कि एक टेंशन मेंबर जो आपने लिया है वो इस टाइप से क्या हो, इस टाइप से हो, मोटा हो, और दूसरा टेंशन मेंबर जो हो वो थोड़ा पतला हो, ठीक है। और जब इनको आप बट जोड़ से ऐसे जोड़ते हैं, मैंने ये सब लेक्चर दे रखा है यूट्यूब पे, ध्यान रखिएगा, कोई कसर नहीं छोड़ा हूँ मैं पढ़ाने में, जितना पढ़ा दिया हूँ आप ऑफलाइन में उतना नहीं पढ़ पाएंगे किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में बैठ करके। तो थोड़ा अप्रिसिएट किया कीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए ताकि चैनल बना रहे, कल को आपकी मदद करता रहूँ, ठीक है। यहाँ पर ये देखिए इस टाइप से इस बीच को, जो इसकी मोटाई ज़्यादा है इस वाले की, इसकी मोटाई कम है, तो इस केस में इनके बीच में जो जगह बचती है ना, इसको किसी कवर प्लेट से, जैसे एक अट्ठारह की है मान लीजिए, ये वाली प्लेट जो, ये जो मोटी वाली प्लेट है ये अठारह एम एम की है और ये वाली प्लेट दस एम एम की है। तो इनके बीच में जब आमने सामने जोड़ेंगे तो बीच में ये जो गैप बना है उसको, अब दोनों का गैप कितना है? अठारह और दस, तो इसको आठ एम एम का गैप बना है यहाँ पे, तो आठ एम एम का यहाँ पे पैकिंग प्लेट यूज करेंगे और पैकिंग प्लेट इसके अंदर भर करके यहाँ यहाँ तो देखो दोस्तों रिवेट लगेगा ही, यहाँ यहाँ तो रिवेट लगेगा ही, रिवेट लगेगा ही। कैसे, अभी मैं यहाँ यहाँ तो देखिए रिवेट लगेगा ही पूरा, ऐसे ऐसे यहाँ यहाँ रिवेट लगेगा, इधर भी लगेगा दोनों तरफ। लेकिन जिधर पैकिंग प्लेट होती है ना उधर एक्स्ट्रा रिवेट भी ऐसे लगाए जाते हैं। देखिए इन दोनों को आपस में जोड़ने के लिए, इन दोनों को, मतलब ये ये तो रिवेट मेन रिवेट हुए जो पूरे जोड़ को संभालेंगे, लेकिन ये जो ये जो रिवेट होते हैं, ये जो ये चार तो हो गए मेन रिवेट जो पूरे जोड़ को संभालेंगे, लेकिन ये जो एक रिवेट या दो रिवेट या कितने रिवेट हैं जो एक्स्ट्रा लगाए जाते हैं, जो केवल इधर वाली इस वाली प्लेट को पैकिंग प्लेट से जोड़ते हैं, जो पतली वाली प्लेट है, तो उस रिवेट को एक्स्ट्रा रिवेट कहते हैं। टेंशन स्प्लाइस में इसका पैकिंग प्लेट में और इस इस पतली प्लेट के बीच में ये रिवेट लगाए जाते हैं। इन रिवेटों की संख्या कितनी होती है, तो ये जो रिवेट लगे हैं ना एक तरफ, इनकी दो परसेंट होगी, लेकिन दो परसेंट केवल दो एम एम की मोटाई के लिए। लेकिन ये टोटल मोटाई कितनी है इसकी, टोटल मोटाई कितनी है इसकी, ज़रा ध्यान दीजिएगा आप लोग। टोटल मोटाई मैंने जो बनाई थी वो आठ एम एम थी, ठीक है। तो आठ एम एम में अगर दो एम एम मोटा होता तो उनका दो परसेंट लेते, तो आठ एम एम मोटा है तो कितना परसेंट लेंगे, दो एम एम के लिए दो परसेंट, दो एम एम मोटाई का गैप हो तो दो परसेंट। तो इसी तरह आठ एम एम के लिए कितना लेंगे, तो हम लोग ले लेंगे आठ परसेंट। समझ में आ रही बात, ये समझ में आ रही है बात। आठ एम एम के लिए हम लोग आठ परसेंट का रिवेट बढ़ा लेंगे उसमें, ठीक है। ढाई परसेंट बढ़ाते हैं, सॉरी यहाँ पे दो परसेंट नहीं होगा, ये ढाई परसेंट एक्स्ट्रा रिवेट लेते हैं, ठीक है। ढाई परसेंट एक्स्ट्रा रिवेट का मतलब होता है अगर दो एम एम मोटाई का गैप है दोनों के बीच में तो ढाई एम एम, ढाई परसेंट एक्स्ट्रा रिवेट। लाइक अगर जो रिवेट लगे थे वो दस, दस रिवेट लगे होते तो दस रिवेटों का ढाई परसेंट कितना होता, तो दस रिवेटों का ढाई परसेंट अगर आप लेंगे तो कितना हुआ, तो zero point two five rivets हुआ। आप समझिएगा ज़रा इसको, टू पॉइंट फाइव यहाँ पर अगर दस रिवेट हैं तो दस रिवेटों का ढाई परसेंट कितना हुआ, तो आप कहेंगे दस रिवेटों का ढाई परसेंट एक रिवेट भी तो नहीं हुआ, यानी पॉइंट टू फाइव रिवेट हुआ। लेकिन वो दो एम एम के लिए ना, अगर आठ एम एम का गैप पूरा बना रहा है उसके बीच में आठ एम एम का गैप बना रहा है, तो उनके लिए तो ढाई परसेंट आ गुणा कितने दो हैं इसमें बताइए, चार, तो चार से गुणा कर देंगे पूरा हम लोग, तो ये टोटल हो गए दो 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 एम एम का चार बार अगर करें तो टोटल दस परसेंट एक्स्ट्रा रिवेट लगाएंगे। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि अगर उधर मेन रिवेट जो लगे थे, जो मेन रिवेट लगे थे अगर वो दस हैं तो उनका दस परसेंट ले लेंगे, यानी एक रिवेट आएगा। दस रिवेटों का दस परसेंट कितना हुआ, एक रिवेट, तो ये एक एक्स्ट्रा रिवेट उस पर लगाई जाएगी। चलिए इनको इनकी भाषा में भी समझ लेते हैं। देखिए लिखा है नीचे तनन स्प्लाइस के बारे में ध्यान समझिएगा कि जब उपलब्ध खंड की खंड की लंबाई तनन उपांगों के लिए आवश्यक लंबाई से कम होता है, उपांग दो खंडों को स्प्लाइस प्लेट जोड़कर तैयार किया जाता है। इसके लिए समान मोटाई के उपांगों के बट जोड़ द्वारा जोड़ा जाता है। उसके लिए आवरण प्लेटों की आवश्यकता पड़ती है। जब जोड़ने वाले खंडों की मोटाई भिन्न भिन्न हो तब पतली प्लेट पर पैकिंग प्लेट उसके एक ओर अथवा दोनों ओर आवरण प्लेटों की सहायता से बट जोड़ तैयार किया जाता है। इस प्रकार तनन स्प्लाइस के अंतर्गत निम्न दो प्रकार की प्लेटों का विकल्पन करना पड़ता है, पहला आवरण प्लेट का और दूसरा पैकिंग प्लेट का। ठीक है, अब देखिए इनमें क्या है आगे, आवरण प्लेट और पैकिंग प्लेट। आवरण प्लेट है और पैकिंग प्लेट है। तो तनन स्प्लाइस का विकल्पन निम्न प्रकार किया जाता है। स्प्लाइस प्लेटों का काट क्षेत्रफल मुख्य प्लेटों के काट क्षेत्रफल से अधिक होना चाहिए। स्प्लाइस प्लेट का मतलब जो प्लेटें जोड़ी जाती हैं तो उनका मुख्य प्लेट से अधिक होना चाहिए, ठीक है। इसके क्रांतिक काट पर आवरण प्लेट के तन तनन सामर्थ्य मुख्य प्लेटों की तनन सामर्थ्य से अधिक होनी चाहिए। मतलब जाहिर सी बात है, ये कौन सी बड़ी बात है, जो दोनों प्लेटें आपस में जुड़ रही हैं, ठीक है ना, और उन पर जो कवर प्लेटें डाली जा रही हैं वो कवर प्लेटें ज़्यादा मजबूत और बड़ी होनी चाहिए। तो वही कह रहा है कि वो वो उनकी तुलना में बड़ी होनी चाहिए या उनका क्रॉस सेक्शनल एरिया ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। अब एक चीज़ बोल रहा है यहाँ पे, ध्यान से देखिएगा, बोला है कि आवरण प्लेटों को मुख्य प्लेटों से जोड़ने के लिए, आवरण प्लेट मतलब जो दोनों ऊपर से कवर प्लेट लगी थी उनको मेन प्लेट से जोड़ने के लिए पर्याप्त मात्रा में रिवेट प्रयोग किए जाने चाहिए ताकि रिवेटों की सामर्थ्य किसी भी दशा में कवर प्लेट से अथवा मुख्य प्लेट के सामर्थ्य से कम नहीं। ये सब कॉमन बात है, ये तो आप नहीं भी अगर उसको आपस में ना जोड़ के किसी सिरे पर जोड़ते। अच्छा एक बात बताइए, आप किसी को गसेट प्लेट से जोड़ें ऐसे, यहाँ पे गसेट प्लेट से जोड़ेंगे तब भी ये सब फॉलो करना पड़ेगा आपको। अरे गसेट प्लेट पे कम से कम उतना रिवेट तो लगाओगे ही दोस्त, गसेट प्लेट पे भी कम से कम उतना रिवेट तो लगाओगे ही कि ये इसे उखड़े ना। तो वही बात लिखा गया कि पर्याप्त मात्रा में ताकि रिवेटों की सामर्थ्य है, यानी रिवेट जो हैं वो इतने कभी भी कमज़ोर नहीं होने चाहिए कि मुख्य प्लेट ये प्लेट से कम ना हो। पता चला खींचे तो प्लेट फटी नहीं, रिवेट चारों कट के निकल गए, तो वैसा उतना ख़राब स्थिति नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये बात तो इनकी जायज़ है और अच्छी भी है, करना भी चाहिए। अब आगे देखिएगा ज़रा यहाँ पे, जब भिन्न भिन्न मोटाई की प्लेटों को जोड़ना है तो पतली प्लेट पर पैकिंग प्लेट पैकिंग लगाकर मो, मो, मोटाई मोटी प्लेट के बराबर कर ली जाती है, जैसा कि मैंने अभी एग्जांपल में दिया, जिसमें दोनों फलक समतल सतह प्राप्त होती है और कवर प्लेट लगाना आसान हो जाता है। पैकिंग प्लेट के बारे में भारतीय मानक I S eight hundred nineteen eighty four में निम्न मानक निर्धारित किए गए। अभी अभी मैंने जो बताया ना, निम्न मानक का मतलब वही कि पैकिंग प्लेट में कैसे, देखिए जब पैकिंग प्लेट की मोटाई 6 एम एम से अधिक हो तो किसी जोड़ के लिए सामान्य गणना से प्राप्त रिवेटों की संख्या पैकिंग प्लेट की संपूर्ण मोटाई के लिए ढाई परसेंट प्रति दो एम एम मोटाई की दर से बढ़ा ली जाती है। प्रति दो एम एम यानी आठ एम एम का गैप हो तो दो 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 चार बार, यानी ढाई परसेंट ढाई परसेंट ढाई परसेंट भी चार बार, यानी दस परसेंट। वही मैंने एग्जाम्पल दिया आपको, बढ़ा ली जाती है। बढ़े हुए रिवेट आवरण प्लेट के बाहर तक बढ़ी हुई पैकिंग के प्लेट में लगाए जाते हैं। बढ़े हुए रिवेट मतलब जो एक्स्ट्रा रिवेट होते हैं वो आवरण प्लेट के बाहर पैकिंग प्लेट में लगाए जाते हैं, अर्थात ये रिवेट आवरण प्लेट में नहीं लगते हैं, यानी वो रिवेट जो लगते हैं वो आवरण प्लेट में नहीं लगते हैं। ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, आगे लिखा है कि आगे लिखा है यहाँ पे नहीं लगते हैं। आगे लिखा है कि छः, छः एम एम या इससे कम मोटाई की पैकिंग प्लेट के लिए अतिरिक्त रिवेटों की आवश्यकता नहीं होती, यानी छः एम एम से कम का अगर गैप है तो ज़्यादा आपको पैकिंग करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे एक दे देना दोस्त अच्छा रहता है, ठीक है। आगे बोल रहा है कि द्वितल अपरूपण जोड़ में जिसमें दोनों तरफ पैकिंग प्लेट लगी हो, अतिरिक्त रिवेटों की संख्या दोनों पैकिंग प्लेटों में मोटी पैकिंग प्लेट के आधार पर ज्ञात की जाती है। जाहिर सी बात है कि अगर दोनों तरफ पैकिंग प्लेट लगी हो किसी दशा में तो उस केस में जो मोटी पैकिंग होगी उसके आधार पर रिवेट लगाएंगे, ना कि पतली पैकिंग के आधार पर, ठीक है, समझ गए। तो अच्छा, ये इसमें से कोई एक करना था, दूसरे में से, दूसरे क्वेश्चन में से कोई एक करना था, तो एक थ्योरी हो गया। अब जाहिर सी बात है वो दूसरा न्यूमेरिकल देगा। देखिए DSMS में ना फिफ्टी फिफ्टी होता है, जितना थ्योरी उतना न्यूमेरिकल होता है। अब इसमें देखिए बोला गया है क्या, आपको ध्यान से समझिएगा बी में कि एक तनन उपांग I S A eighty two into eighty into ten M M, यानी जाहिर सी बात है ये एंगल सेक्शन है, बना है दस एम एम मोटी गसिट प्लेट से बीस एम एम व्यास की रिवेट से एक टांग से जुड़ा है। तनन उपांग की सामर्थ्य ज्ञात करें यदि सिग्मा एटी। अच्छा, तनन की सामर्थ्य ज्ञात करना, तनन की सामर्थ्य का फॉर्मूला बड़ा सिंपल होता है, पी इज इक्वल टू होता है ए नेट, ए नेट इंटू होता है सिग्मा एटी, यही फार्मूला होता है, यानी टेंशन स्ट्रेस और ए नेट, यही इसका फार्मूला होता है, ठीक है ना। अब ये I S से एटी इंटू एटी है और बना है और एक दस एम एम मोटी गसेट प्लेट से बीस एम एम के रिवेटों से। ये जाहिर सी बात है गसेट प्लेट के एक ही तरफ जुड़ा होगा क्योंकि एक ही एंगल है, दो तो है नहीं। बस कुछ नहीं, A one plus A two के करना है और तुरंत जा कर के सिग्मा एसी से मल्टीप्लाई कर देना है। तुरंत खटाक से A one plus A two के सिग्मा एटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, बहुत आसान हो जाएगा आपका काम, ठीक है ना। तो चलिए देख लेते हैं फटाफट इसका क्या है कहानी। चलिए I S A eighty into eighty के गुणधर्म पढ़ लीजिए भाई। एरिया इनका पूरा पंद्रह सौ पाँच है। देखिए ये दोनों तरफ मिला करके जोड़े गए हैं ना इससे। आप नीचे देखिएगा जरा, एक रिवेट जो है, रिवेट देखिए बोला गया है क्वेश्चन में कि बीस एम एम व्यास के रिवेटों द्वारा एक टांग से जुड़ा है। और एक टांग चाहे लंबी चाहे छोटी नहीं बोलेगा, क्यों? क्योंकि दोनों बराबर हैं अस्सी अस्सी की। तो सीधे सिग्मा एटी की वैल्यू एक सौ पचास दिया हुआ है। इस तनन उपांग की लंबाई दो मीटर है। भैया हमको लंबाई की कोई ज़रूरत नहीं है, लंबाई की ज़रूरत संपीड़न उपांग में होती है, ठीक है ना। कंप्रेशन मेंबर में ज़रूरत होती है, लंबाई की कोई ज़रूरत है ही नहीं हमें।
इसमें बोला है कि यह मानते हुए कि दोनों तरफ जोड़ों में दो से अधिक रिवेट लगे हैं, उपांग की जांच तनुता अनुपात में भी करें। देखिए बस तनुता अनुपात की ज़रूरत टेंशन में होती नहीं है, लेकिन जब करना होगा तो कर देंगे। कैसे, इसका ज़रूरत असल में इसकी सामर्थ्य पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तनुता अनुपात केवल क्यों निकाला जाता है कि मानक से ज़्यादा या कम ना हो। इसके बारे में जानकारी मैं ज़्यादा इसलिए नहीं दूंगा क्योंकि आपके सिलेबस से थोड़ा सा बाहर हो जाएगा। बस इतना जान लीजिए कि टेंशन मेंबर में तनुता अनुपात से उसकी सामर्थ्य पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी 350 से ज़्यादा होना नहीं चाहिए इसका तनुता अनुपात, ठीक है। तो देख लेते हैं कितना होगा, वो बाद में बताएंगे हम लोग, ठीक है। कंप्रेशन मेंबर पढ़े हैं तो आप जानते हैं कि अगर दो से अधिक रिवेट लगे हों, दो से अधिक रिवेट लगे हों और दो मीटर का है तो इतना कन्फर्म है कि इसका प्रभावी लंबाई ना अब इतना हो जाएगा, इतना हो जाएगा इसका प्रभावी लंबाई, यानी दो मीटर से पॉइंट एट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे यानी हो जाएगा पॉइंट एट सेवन मीटर। यही बस इतना कहानी है। इसमें आर वाई वाई से डिवाइड कर देंगे, सीधा सीधा इसका तनुता अनुपात आ जाएगा, ठीक है। 1.7 मीटर में आर वाई वाई से डिवाइड करेंगे तनुता अनुपात, लास्ट वाला बता रहा हूँ, बाकी और सब तो वही सिंपल क्वेश्चन है वो आप कर लेंगे। चलिए हम दिखा देते हैं, यही करना पड़ेगा, आगे देखते हैं। पहले स्टील टेबल से I S A eighteen two का गुणधर्म, गुणधर्म का मतलब ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टी, ए बराबर 1505 है। खैर इस ए का कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमें अलग अलग ए वन और ए टू का एरिया चाहिए, पूरे का एरिया लेके करेंगे क्या हम। रिवेट का व्यास बीस एम एम है तो एक दशमलव पाँच जोड़ लिए, हो गया कहानी। डायग्राम देखिए आपके सामने बना हुआ है, अस्सी एम एम की एक टांग बाहर है, एक जुड़ी हुई है। नीचे लिखा गया है देखिए A net is equal to nibble क्षेत्रफल, नीचे लिखा है ना कि एक टांग जुड़ी हो तो निबल क्षेत्रफल A one plus A two के, ए वन बराबर आप जान गए कैसे लिया गया है, जो लोग पढ़े हैं बहुत अच्छे से जानते होंगे इसको, याद करिए जरा। एल वन माइनस डी किया है, मतलब क्यों किया है एल वन माइनस डी, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ अभी, एक सेकेंड। ये बताइए, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए इसकी टांग की लंबाई एल वन है, ठीक है। तो एल वन में से ये रिवेट का डाया ये हटाएगा कि नहीं हटाएगा पूरे में से, तो एल वन में से देखिए यहाँ पे माइनस डी किया है और टी बाई टू क्यों, क्योंकि देखिए मैंने कहा था कि जब भी कोई चीज़ जुड़ता है तो वो आधे पर से जुड़ता है, मतलब टी बाई टू, ये मोटाई जो होती है ना, ये, ये मोटाई है इसकी, ये इसकी मोटाई है। और मोटाई कितनी है दोस्त, मोटाई इसकी दिया हुआ है कि ये अस्सी गुणा अस्सी गुणा कितने एम एम का है, दस एम एम का, तो मोटाई दस एम एम है, तो दस के आधे पाँच तक ही इसको लिया जाएगा। ये सब मैं समझा चुका हूँ यार, लेक्चर ध्यान से देख लेना, एकदम ज़बरदस्त क्लियर हो जाएगा, उसमें पूरा समझाया हूँ। इस पर लिखने में बड़ी प्रॉब्लम हो रही है मुझे, ठीक है ना। तो आगे देखिएगा ज़रा इस पर क्या हो रहा है। तो देखिए ये ले लिया है ए वन का वैल्यू, जो लोग टेंशन मेंबर का एक भी चैप्टर पढ़े होंगे ये पूरा क्लियर कर जाएंगे इसको खटाक से। ए वन निकला दोस्त, ए टू निकला दोस्त, और के निकला यहाँ पे three A one upon three A one plus A two. अच्छा थ्री की जगह फाइव कब होता है, जब दोनों तरफ गसेट प्लेट के जुड़ा होता है ये, ठीक है, या दोनों तरफ नहीं, दोनों तरफ में तो के की ज़रूरत नहीं है, जब एक ही तरफ दोनों टांगे मतलब इस टाइप से बना होता तब फाइव ले लेते। कैसे इस टाइप से दिखा रहा हूँ मैं, जब ये इधर से भी एक रिवेट इसमें लग, एक ऐसे एंगल और लगा होता ना, एक एंगल ऐसे इसमें और लगा होता और इनको ऐसे जोड़ दिया गया होता ऐसे, ऐसे लगा होता है दोनों तरफ, मतलब गसेट प्लेट के एक ही तरफ, तब थ्री की जगह फाइव हो जाता है, ठीक है। तो वो केस है नहीं, वो जल्दी आएगा भी नहीं आपके एग्जाम में, मैंने लेकिन सब पढ़ा दिया है, याद देख लीजिएगा जाके आप, ठीक है। तो यहाँ के का वैल्यू निकालेगा, आप के की वैल्यू जहाँ निकली तो आप जानते हैं A one plus A two K निकाल लिए जब, तो बहुत आसान सी कहानी रह जाती है। फिर देखिए ए सी निकला तो ए सी में ए सिग्मा ए टी से मल्टीप्लाई करेंगे सीधे। तन्यता अनुपात में जांच में देखिए शुरू में ही बताया था कि जब दोनों तरफ रिवेट लगे हों तो पॉइंट एट फाइव से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, और ये कंप्रेशन मेंबर में मैंने बताया है, ठीक है, जहाँ सत्रह सौ हुआ और इसका आर मिनिमम कहाँ से लेगा, इसकी ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टी है, टेबल से मिल जाएगी, तो बस उसमें डिवाइड करिए। देखिए एक सौ नौ, ये एक सौ अस्सी जो दिखाया है ना, इसकी ज़रूरत नहीं थी, टेंशन मेंबर में एक सौ अस्सी नहीं होता है दोस्त, ठीक है। ये सब आपको जानना नहीं कहाँ लिखा है कि एक सौ अस्सी से कम है सेफ है। आप जान लीजिए कि टेंशन मेंबर में जिस पर सीधा तनन आता है उस पर तनन के केस में तीन सौ पचास लिया जाता है, एक सौ अस्सी तो नॉर्मल कंडीशन है, ठीक है। चलिए आप ये सब मत जानिए, ये इफेक्ट ऑफ लोडिंग पर भी डिपेंड करता है, ज़रूर नहीं कि तीन सौ पचासी हो, चार सौ भी होता है, ढाई सौ भी होता है, एक सौ अस्सी भी होता है, लेकिन इफेक्ट ऑफ लोडिंग है, कहीं आपको जांच करने की ज़रूरत नहीं, बस तनता अनुपात आप बता दीजिए, ये बहुत बड़ी बात है। कितना होना चाहिए उसके बारे में भी आपसे बात नहीं करनी, ठीक है। चलिए अब अगला देखिए, दो दूसरा दो दोनों हो गए, एक न्यूमेरिकल एक थ्योरी हो गया। तीसरा देखिए कह रहा जालक पद्धति समझाइए तथा इसके अभिकल्पन की विधि स्पष्ट करिए। पहली बात कि जालक पद्धति और बैटन पद्धति पर एक सेपरेट लेक्चर मैं बना चुका हूँ, अगर नहीं देखे हैं तो फिर से वही बात, थोड़ा हाथ बना करके दोनों तरफ उसमें पानी लीजिए और मुंह पर मार के पढ़िए एक बार जा करके। तो जालक पद्धति और बैटन पद्धति को समझाइए। और अभिकल्पन देखिए आता नहीं है, इसकी विधि को समझाना है, तो आप बस इसको पढ़ लीजिएगा। जो लोग इसको समझे नहीं है ना, जालक पद्धति और बैटन पद्धति को मैं आपको बहुत अच्छे से प्लीज़ रिकमेंड करूंगा, इसमें मैं समझा नहीं पाऊंगा मज़े से, ठीक है। आप इसको एक बार लेक्चर में ज़रूर जा करके देखिए। देखिए जालक और बैटन, जो लोग लेक्चर देखे हैं जालक में देखिए, जालक मतलब सिंपल होता है यार। देखो अगर कोई कॉलम वगैरह बनाया जा रहा है, एक एंगल सेक्शन पर ऐसे अगर कॉलम बनाया जाए, ये एंगल सेक्शन है मान लीजिए, ये कोई एंगल सेक्शन है, तो इस पर लोड दोगे तो इस ये झेलेगा, लेकिन अगर इसको चारों तरफ से ऐसे बना गया, मान लो इधर भी बना दिए, इधर भी बना दिए, इधर भी, अब देखो चार एंगल हो गए, और इनको आपस में ऐसे बांध दिया जाए जाल से, ऐसे जाल से, इनको ऐसे जाल से चारों तरफ से बांध दिया जाए। जैसे मान लो ये एक एंगल ये है, एक एंगल ये है, इनको ऐसे जाल से ऐसे बांध दिया जाए आपस में ऐसे। स्टेशन वगैरह पर देखोगे ना जहाँ वर्कशॉप होते हैं उनमें ऐसे छड़ों की जाली बना बना के इनको बांधा जाता है, तो इनको कहते हैं लेसिंग करना, लेसिंग सिस्टम कहते हैं, ठीक है। और बैटन्स का मतलब होता है ये जो टेढ़ा टेढ़ा जा रहा है ना ऐसे इंक्लाइंड, वो ना जाके सीधा सीधा जब जाएगा तो उसको कहते हैं बैटनिंग सिस्टम। और दोनों के बारे में ब्रेसिंग क्या होती है, ब्रेसिंग इनसे अलग होती है, वो तो आपके सिलेबस में है ही नहीं। आप में केवल लेसिंग और बैटनिंग है, ब्रेसिंग सिस्टम आपके सिलेबस में है ही नहीं, ठीक है। तो इस पर विचार करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। लेसिंग और बैटनिंग देखिए ये दोनों असल में क्या है, देखिए ये दोनों क्या है, ये दो चैनल है, ये भी चैनल है। इनको देखिए ऐसे जाल से किनारे किनारे बांध दिया जाएगा तो ये कॉलम का रूप ले लेंगे, ठीक है। इनको ध्यान से समझ लीजिए यहाँ क्या क्या है। जालक व बैटन पद्धति को यहाँ समझाया गया है। जब दो या से दो से अधिक खंडों को संगठित खंड का निर्माण किया जाता है उन्हें आपस में इस प्रकार जोड़ना आवश्यक हो जाता है कि वो एक इकाई के रूप में कार्य कर सकें। इन खंडों को आपस में बांधने के लिए जालक व बैटन पद्धति का प्रयोग किया जाता है। अब जालक पद्धति में दो होता है, देखिए जो ये सिंगल बोला है और डबल बोला है ना, तो सिंगल का मतलब कौन सा हुआ बताइए। सिंगल मतलब ये इधर वाला ये सिंगल है क्योंकि एक ही तरफ से ऐसे जा रहा है। इसमें देखिए एक इधर से जा रहा है ऐसे और एक इधर से आ रहा है इससे। ये सब मैं लेक्चर में बता चुका हूँ, तो डबल और सिंगल समझ गए होंगे आई होप। अब देखिए सिंगल और डबल के बारे में यहाँ समझाया। अब जालक की क्षणों की विशेषता और अभिकल्पन, ये सब जो अभिकल्पन में विशिष्टियाँ बताई ये सब मैं क्वेश्चन में बता चुका हूँ। जो लोग नोट्स खरीदे हैं उनको नोट्स में सारी चीज़ें लिखी हुई मिल जाएंगी, ठीक है ना। तो सब इसको एक बार आप देख लीजिएगा नोट्स में, बहुत आसान है, ठीक है। आ, कुछ डेटा इसमें दिए गए हैं जो नोट कर लीजिएगा, आसान है, हो जाएगा यार, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आगे देखिएगा उसी का ब क्वेश्चन, तीसरे का ही अ हो गया, ब हो गया, ए और यहाँ पे बी आ गया। बी में देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन इसमें भी बोला गया है, एक I section I S H B मतलब Indian standard heavy beam, heavy beam का मतलब जाहिर सी बात है बड़ा होगा, तो हैवी बीम में बोला गया है कि स्तंभ के रूप में यानी कॉलम के रूप में यूज किया गया। इसकी कुल लंबाई इतनी है, इसके दोनों सिरे स्थिति तथा घूर्णन में दृढ़ यानी फिक्स्ड एंड का कॉलम है ये। सामर्थ्य बताना है, बहुत अच्छा है। सामर्थ्य का फार्मूला तो हमको बहुत बचपन से ही पता है। बचपन से क्यों पता है? क्योंकि शर्मा जी की क्लास किए थे, उन्होंने बताया था कि जब भी कंप्रेशन मेंबर यानी कॉलम हो तो वहाँ ए नेट न लेकर के ए ग्रॉस लेते हैं और सिग्मा ए सी लेते हैं, और सिग्मा ए सी डिपेंड किस पर करता है, उस कॉलम के स्लेंडरनेस रेशियो लैम्डा पर। ए ग्रॉस तो फिक्स है, टेबल से पढ़ लिया जाएगा। ए ग्रॉस तो बहुत ज़्यादा फिक्स है, टेबल से पढ़ लिया जाएगा, ठीक है। तो आगे देखिएगा, एक सेकंड, देखिए कॉलम का स्ट्रेंथ निकालने के लिए मैंने बताया था कि एक ग्रॉस होता है और इंटू सिग्मा एसी होता है, और सिग्मा एसी डिपेंड किस पे करता है, लैम्डा पर। लैम्डा क्या होता है, तन्यता अनुपात। तो बस जो कॉलम दिया हुआ है सबसे पहले उसका तन्यता अनुपात निकाल लीजिए, तन्यता अनुपात पता चलेगा तो सिग्मा एसी पता चलेगा, और जब सिग्मा एसी पता है, ए ग्रॉस तो टेबल से पढ़ लेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर आ जाएगा, कहानी खत्म। चलिए देख लेते हैं क्या करते हैं भाई साहब। देखिए अच्छा एक मजे की बात देखिए, टेबल चाहिए होता है ना आपको, आपने कहा था कि सर टेबल लेके जाना है कि नहीं। जब ऐसे क्वेश्चन देगा एग्जाम में तो आपको टेबल नहीं ले जाने देगा, कहेगा देखिए तन्यता अनुपात हम यहाँ दे रखे हैं जितना ज़रूरत है और उसमें सिग्मा एसी का वैल्यू भी दे रखे हैं। जब क्वेश्चन में टेबल ऐसे बना देगा ना दोस्त, तो फिर आपको टेबल नहीं ले जाने देगा एग्जाम में, ठीक है ना। जितना ज़रूरत हो अगर उतना दे दिया तो फिर आपको नहीं ले जाने देगा। चलिए कोई बात नहीं, दे दिया तो भी अच्छी बात है, नहीं तो हम लेके जाएंगे।
देखिए स्टील टेबल से I S H B यहाँ पे सीधे सीधे लिखा गया है, कुछ नहीं, हमारा एक ही उद्देश्य है, जहाँ कॉलम दिखा नहीं तुरंत लैम्डा ढूंढना है और लैम्डा ढूंढ के सिग्मा ए सी। लेकिन चलिए टेबल का कुछ हम लोग फ़ायदा उठाते हैं। एरिया, एरिया क्या, एरिया यहाँ पर देखिए टेबल से पढ़ लिया गया, उसका किसका एरिया है ये टेबल से, उसी जो I S H B है उसी का एरिया टेबल से जाके पढ़ लीजिए, स्टील टेबल ग्रुप में भेज दिया हूँ मैं टेलीग्राम के। तो अब देखिए यहाँ पे न्यूनतम परिभ्रमण त्रिज्या आर का वैल्यू दिया है 53.4। प्रभावी लंबाई देखिए दोनों तरफ फिक्स है, ये भैया लिखे हैं point five six, six five होगा दोस्त, पढ़ा चुका हूँ लेक्चर में। 4.5 मीटर को 4500 मिलीमीटर लिखें, एल का वैल्यू आ गया यहाँ पे 2925। देखिए तन्यता अनुपात निकाला ना, निकाला, ये डिवाइड किया, तन्यता अनुपात कितना है 54.7, और 180 से कम क्यों चेक किया है, किसी भी कंप्रेशन, देखिए वहाँ टेंशन मेंबर में 180 लिया था, ये एकदम गधा है सरन वाला, क्यों, क्योंकि 180 जो होता है वो कंप्रेशन के लिए होता है, टेंशन के लिए होता है 350 या 400, ठीक है। देखिए यहाँ भी वही चेकिंग लगा दिया है, कोई बात नहीं, हम किस लिए हैं हम बता रहे हैं आपको, ध्यान से देखते जाइए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए 180 चेक किया, ये बस इतना चेक करा ना कि इससे कम है ना तन्यता अनुपात, तो बहुत अच्छी बात है। सिलेंडरनेस रेशियो इसका 54 पॉइंट कितना है आपका 7। तो आप बताइए 50 पर मिलेगा टेबल में, टेबल में देखिए जो टेबल दिया है ना वो जानबूझ के ऐसा देगा आपको, जिसमें कौन कौन सा देखिए 50 भी है और 60 भी है, बस इन्हीं दोनों का तो हमको ज़रूरत है। 50 पर पता है कि 132 है और 60 पर पता है कि 122 है, तो हम 54.7 पर नहीं निकाल लेंगे। कैसे, देखिए नीचे कितना सुंदर तरीके से निकाला है, कैसे निकाला है देखिए यहाँ पे 50 पर 132, 60 पर 122, तो इसके लिए कितना होगा, अरे 50 से जब ये 60 हुए हैं तो ये घट गया है 10, तो बड़ा आसान हमको इसलिए मिल जा रहा है कि 10 की बढ़ोतरी पर 10 की कमी हो रही है, तो जाहिर सी बात है ये कितना बढ़ा है 4.77 बढ़ा है ना, तो कमी भी कितने हो जाएगी 4.77 पे। अरे ये 50 से बढ़ के 60 हुआ तो 132 से घट के 122 हो गया, यानी 10 की कमी इसमें भी आई है। तो इसका मतलब जब ये 50 से बढ़ के चौवन दशमलव सात सात होगा, यानी 4.77 बढ़ जाएगा ये, तो वो भी 4.77 घट जाएगा। तो कुछ मत करिए, बस 132 में से 4.77 घटा दीजिए तो एक सौ चौवन दशमलव सात सात पे मिल जाएगा। कैसे, ऊपर देखिए कैसे निकला है, आएगा अपने आप ही सामने, देखिए कैसे आएगा, आया ना यहाँ पे 132 में से देखिए क्या किया है, सिग्मा ऐसी बराबर 132 में से घटाया है कितना, यही 4.77 घटा दिया है। तो जब आठ घटा देगा एक्स को तो सिग्मा एसी के वैल्यू 132 में से 132 में से आप माइनस करेंगे 4.77, तो बेसिकली आपका आंसर आ जाएगा एक सौ सत्ताईस दशमलव और तीन तीन।
दो तीन, ठीक है ना। आ लिखा भी है यहाँ पे, देखिए यहाँ नीचे लिखा भी है, घटा लीजिएगा आ जाएगा, ठीक है। अब आप जानते ही हैं कि सिग्मा एसी पता चल गया है, और ए ग्रॉस तो हम लोग टेबल में ही पढ़ लिए थे, ए ग्रॉस पूरा टेबल में पढ़ ही लिए थे, तो जितना भी पचासी सौ इक्यानवे दोनों का गुणा कर देंगे, न्यूटन में आएगा, एक हज़ार से भाग दे दीजिएगा किलो न्यूटन में, एक हज़ार तिरानवे किलो न्यूटन इसका स्ट्रेंथ कॉलम का आ गया है। तो देखिए कितना आसान न्यूमेरिकल था, अच्छा खासा नंबर आपको देके चला गया। निम्नलिखित में से किसी एक भाग का उत्तर दीजिए। चौथा क्वेश्चन है भाई, कोई एक ही भाग का उत्तर देना है। वीडियो लंबी खींच रही है, थोड़ा तेज कर दूँ, आप नहीं भी कहेंगे तो तेज कर देता हूँ। वीडियो पचास मिनट की हो चुकी है, थोड़ा तेज किया जाए काम जल्दी से। एक भाग का उत्तर देना है कि प्रतिरोध आघूर्ण क्या होता है, वेब विकलांगता। अब ये बताइए, हम फिर से इसको बताएं, कल ही बताए थे कि वेब विकलांगता क्या है और वेब व्याकुंचन, क्रिपलिंग और बकलिंग बता दिए थे। बिल्टअप सेक्शन धरण क्या होता है, जब भी कोई सेक्शन मतलब जब भी कोई एक ही सेक्शन पर्याप्त ना हो तो दो या दो से अधिक खंडों को आपस में जोड़ करके जब कोई मेंबर बनाया जाता है तो उस मेंबर को बिल्टअप सेक्शन या बिल्टअप बीम कहते हैं, ठीक है ना। बिल्टअप बीम का मतलब सीधा सीधा है, एक आई बीम अगर पर्याप्त नहीं है तो कई आई बीम को आपस में जोड़ के जब बीम बनाया जाएगा तो उसको बिल्टअप बीम कहेंगे। प्रतिरोध आघूर्ण क्या होता है बताइए, एम जो होता है प्रतिरोध आघूर्ण, उसी को हम कल बताए थे एफ इंटू जेड होता है। प्रतिरोध आघूर्ण मतलब आघूर्ण लेने में वो कितना कितना आघूर्ण वो झेल सकता है, और झेलने की क्षमता मैंने कल बताई थी एफ इंटू जेड होती है। अब फटाफट देख लीजिए कितना सब उसको समझा दिया, झटके समझ लीजिए। प्रतिरोध आघूर्ण अनुलंब भारों के कारण कोई धरन के विरुद्ध जितना प्रतिरोध उत्पन्न करती है उसे धरन का प्रतिरोध। एम आर बराबर देखिए ये सिग्मा बी सी को हम एफ लिखे थे अभी थोड़ी देर पहले, I into Z, B C या बी टी लिखा है, वो आब्लिक आब्लिक रहेगा, वैसे सीधी लाइन आपको दिख रही है ये, लेकिन वो ऑब्लिक है। बी सी या बी टी को एफ बोल सकते हैं। तो basically M R is equal to F into Z होता है, वो टू लिखा है, वो बहुत गड़बड़ छप गया है, छपने वाला मत ध्यान दीजिए। देखिए प्रतिरोध गुण समझा दीजिए। अब वे विकलांगता कल समझाए थे ना, याद करिए जरा इसको, इस डायग्राम से कुछ याद आ रहा है। केवल विकलांगता मतलब होता है क्रिपलिंग, बकलिंग मतलब पूरा मुड़ेगा, और क्रिपलिंग मतलब एक ही जगह पर देखिए धंस गया। तो ये डायग्राम बना हुआ है, बहुत अच्छा है। वे बकलिंग देखिए, ये बहकाव है, ये बहकाव इनसे बना नहीं है, ये बहकाव के केस में क्या होगा, कल बताया था ना, ये ऐसे पूरी की पूरी वेब क्या हो जाएगी, बहक जाएगी, यानी बकल कर जाएगी, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं। संगठित धरन मैंने बताया कि जब एक जब धरन पर अधिक भार आ रहा हो तथा उसका पार्ट भी अधिक हो, तब आवश्यक आकृति मापांक बहुत अधिक हो जाता है, तो इस आकृति के मापांक का खंड उपलब्ध न हो अथवा किसी उपलब्ध खंड का ही प्रयोग करना अनिवार्य हो, तब आई खंड की आकृति मापांक बढ़ाने के उद्देश्य से दोनों फ्लैंजों पर, ये ये जरूर नहीं कि आप केवल आई खंडों के सेक्शन पर फ्लैट का ही यूज करें। देखिए बोला गया कि दोनों फ्लैंजों पर एक एक आवरण प्लेट द्वारा, रिवेट द्वारा अथवा वेल्ड द्वारा जोड़ दी जाती है, जिससे आई खंड का आकृति मापांक बढ़ जाता है। इस खंड को बिल्टअप बीम कहते हैं। तो बिल्टअप मतलब दो या अधिक खंडों को जोड़ा गया, चाहे वो पट्टी हो चाहे बीम हो। प्लेट गर्डर एक टाइप का बिल्टअप बीम है। प्लेट गर्डर क्या होता है? बीम का बहुत बृहद रूप। जब लोड बहुत बढ़ जाता है तो बिल्टअप बीम भी काम नहीं करती है, तब प्लेट गर्डर का यूज होता है। प्लेट गर्डर के बारे में थ्योरेटिकल पार्ट नोट्स में है, जिन लोगों के पास नोट्स है उसको ध्यान से एक बार पढ़ जाएंगे, प्लेट गर्डर भी क्लियर हो जाएगा। देखिए चौथा का ए जो है वो थ्योरेटिकल पार्ट था पूरा, आप फिर से देख लीजिए, पूरा थ्योरेटिकल पार्ट है। प्रतिरोध आघूर्ण, वेब विकलांगता, वेब व्याकुंचन, और दूसरा जाहिर सी बात है वो न्यूमेरिकल पार्ट देगा, ठीक है। अब ये बताइए न्यूमेरिकल पार्ट बहुत आसान है। बोला है एक धरन जो सम, संपीड़न फ्लैंज में आबद्ध है, संपीड़न फ्लैंज का आबद्ध का मतलब समझ लें, लेटरली रिस्ट्रेंड। मैंने कहा था आपको पढ़ना ही है लेटरली रिस्ट्रेंड बीम के बारे में। लेटरली नॉन रिस्ट्रेंड या जो रिस्ट्रेंड नहीं होती उसके बारे में नहीं पढ़ना आपको, रिस्ट्रेंड ही पढ़ना है। तो बोले ना बोले, बोलेगा ही वैसे। बीम का धरन की प्रभावी पार्ट पाँच दस, प्रभावी मतलब इफेक्टिव दे, इसके ऊपर अपने भार सहित तीस किलोमीटर पर मीटर का अध्यारोपित भार आ रहा है। यदि धरन शुद्धालंबित हो तो धरन की जांच नमन, अपरूपण तथा विक्षेप में करें। अच्छा, इस बीम पर कुछ लोड आ रहा है, देखना है कि क्या ये बीम उस लोड को संभाल पाती है कि नहीं। संभालने में दो चीज़ें हैं, ये कितना झेल सकती है वो पता चल जाए और इस पर आ कितना रहा है वो पता चल जाए, तो कहानी अपने आप समझ में आ जाएगी, ठीक है। कितना झेल सकती है वो कैसे पता चलेगा, इसकी क्षमता निकालेंगे, और आ कितना रहा है वो कैसे पता चलेगा, वो खुद ही बता दिया कि लोड इतना आ रहा है। तो बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए कैसे हमको दो काम करना है, ठीक है। कैसे करना है दो काम, देखिए ज़रा ध्यान से, सारे स्ट्रेस वगैरह दे रखे हैं। तो सबसे पहले नमन में कर लेते हैं। स्टील टेबल से इसकी सारी चीज़ें लिख लिया है, जैसे कि इसका आकृति, आकृति मापांक लिख लिया है, इसकी गहराई बीम की ले लिया है, इसका इफेक्टिव लेंथ दिया ही है, इसका आई दे दिया है, ई, ई तो आप जानते हैं two into G ten power five होता है, ये फिजिकल प्रॉपर्टी में हम लोगों ने लिखा था। एक बात बताइए, ये बीम पर दिया है M is equal to W square by A, three नहीं है एट है, ये एट रहेगा यहाँ पे, थ्री नहीं रहेगा। बीम पर लोड आ रहा है, ये तीस ले लिया। अच्छा ये बेवकूफ़ी फिर यहाँ पे इसने किया, तीस नहीं होगा दोस्त, यहाँ पे थोड़ा सा सही कर लेना तुम लोग। इसका सेल्फ लोड भी जुड़ेगा। बीम का सेल्फ लोड कितना देखिए उनचास दशमलव पाँच के जी लिखा है ना, यानी न्यूटन में अगर होता ये लोड इस पर तो ये उनचास दशमलव पाँच की जगह देखिए ये के जी में है, तो न्यूटन में कितना होता है तो फोर नाइन्टी फाइव होता। मैं दिखा दूँ आपको यहाँ पे, समझिए आप, यहाँ पर देखिए बोला गया इस पर 30 किलो न्यूटन पर मीटर का अध्यारोपित भार आ रहा है। अध्यारोपित मतलब बाहर से होता है, ठीक है। तो इसको समझने का बस इतना करिएगा कि 30 किलो न्यूटन है तो आप ये किलो न्यूटन है तो इसको भी आप किलो न्यूटन में ले लीजिएगा इसके सेल्फ लोड को। और सेल्फ लोड इसका उनचास दशमलव कितना है यहाँ पे पाँच, तो ये न्यूटन में तो चार सौ पंचानवे होगा, लेकिन किलो न्यूटन में ये zero point four nine five होगा, ठीक है, फोर नाइन फाइव होगा। तो कभी भी तीस और प्लस ये दोनों जुड़ेंगे तब आपका आंसर आएगा। कैसे, देखिए यहाँ पे क्या होगा, तीस की जगह तीस दशमलव, जब ये निकाला है ना W L square by eight, तो ये तीस दशमलव नौ चार पाँच आप लीजिएगा, तीस दशमलव चार नौ पाँच लीजिएगा और इंटू फाइव पॉइंट फाइव का स्क्वायर बाई एट करिएगा, जो आंसर आएगा वो मोमेंट वो झे आ रहा है उसके ऊपर। आने का मतलब होता है डब्लू यानी बाहरी लोड पर डिपेंड करता है, वो संभाल कितना सकती है ये भी देख लें। तो ये बताइए, मैंने बताया था ना कि वो संभाल कितना सकती है, तो संभालने के लिए देखिए ये दूसरे तरीके से लगाएं, आप बस कुछ मत करिएगा, दोनों तरीका है। ये स्ट्रेस के बिहाफ पे लगाया है, आप कैसे लगाएंगे, आ रहा इतना तो संभालेगी कितना ये, तो एम इज इक्वल टू होगा sigma B C, sigma B C into Z होगा ना, तो आप सिग्मा बी सी की वैल्यू रख दीजिएगा 165 कि इतना तो स्ट्रेस ले ही सकता है, और जेड का वैल्यू ऊपर देखिए यहाँ पे है ही है, तो जेड को यहाँ पे रख दीजिएगा। बस मात्रक का ध्यान रखना दोस्त, मैंने ये सब न्यूमेरिकल करवाया हुआ है लेक्चर में, बीम वाला टॉपिक जहाँ स्टार्ट हो उसमें जाके पढ़ लीजिएगा। तो 165 इंटू जेड करिएगा। अब ये संभालने वाला मोमेंट है, इतना ये संभाल सकती है, और आ कितना रहा ये 113.4, या जो आप सॉल्व करेंगे वो आएगा वो। अगर आने वाला यानी ये जो है ना, ये वाला आने वाला कम है और संभाल वो ज़्यादा सकती है तब तो ठीक है, लेकिन अगर इतना आ रहा उससे कम संभाल सकती है तो गलत है। जांच का अर्थ यही चेक करना है कि वो संभाल पा रही है कि नहीं, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे ना तो उसकी जो क्षमता है ये M F sigma B C into Z वो ज़्यादा आएगी, और इस पर जो आ रहा है मोमेंट वो कम होगा, लिख देंगे, इसलिए सेफ है, ठीक है। अब अपरूपण प्रतिबल इसी तरह करेंगे कि इस पर आ कितना आ रहा है और वो झेल कितना सकता है। मैंने कल बताया था आ आता है डब्लू बाई टू या डब्लू एल बाई टू, फिर ये गलत किया है, बहुत बेवकूफ़ है सरन। ये डब्लू पर मीटर आ रहा है, ये कर क्या दिया है तीस बटा दो, अरे तीस बटा दो नहीं होगा, तीस गुणा, और वो भी तीस नहीं, तीस दशमलव चार नौ पाँच, चार नौ पाँच गुणा एल मतलब पाँच दशमलव पाँच और बटा दो होगा, डब्लू एल बाई टू ना शियर फोर्स होता है, तो वो खाली तीस बटा दो कर दिया, बहुत बेवकूफ़ी है दोस्त, इसके चक्कर में मत पड़ना, परेशान हो जाओगे। ये होगा उसमें क्या शियर फोर्स की वैल्यू we, इतना शियर फोर्स आ रहा है उस पर, तो जाहिर सी बात है अगर इतना शियर फोर्स आ रहा तो झेल कितना सकता है, झेल वो सकता है, लेट मी क्लियर, देखिए आने वाला समझ में आ गया, तो झेलने वाला कितना होगा, झेलने वाला होगा tau V into D into T W, ठीक है, इतना वो झेल सकता है। आने वाला पता है, अब झेलने वाला उससे ज़्यादा होना चाहिए। अरे भाई आपकी सामर्थ्य ज़्यादा हो, आप झेल ज़्यादा सकते हैं, उससे कम आएगा तो ठीक है। जैसे आप 60 किलो उठा सकते हैं तो आप पर जो लोड आए वो हमेशा कम आना चाहिए, ठीक है। टीवी की वैल्यू कितनी हो जाएगी बताइए, तो टीवी मैंने बताया था, इसको आप फिक्स रखिएगा पॉइंट फोर या हंड्रेड ले लीजिएगा, हंड्रेड यानी point four F Y. D का वैल्यू उस बीम की गहराई है तीन सौ पचास, तीन सौ पचास की गहराई है, और साथ में टी डब्ल्यू उसकी थिकनेस ऑफ वेब है, सब रख के वी का वैल्यू निकाल दीजिएगा। This V should be greater than this V. अब ये वी भी गलत निकाला है, मैंने बताया अभी कि एक्चुअल we क्या होगा, डब्ल्यू एल बाई टू, और भी डब्ल्यू में तीस नौ के तीस दशमलव चार नौ पाँच यानी सेल्फ लोड इंक्लूड रहेगा, ठीक है।
तो वहाँ से अब विक्षेप में कैसे पता चलेगा? विक्षेप कभी भी 20 एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जैसे 20 एम एम या फिर एल बाई थ्री फिफ्टी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एल का मतलब उसकी प्रभावी लंबाई पाँच दशमलव पाँच और बटा तीन सौ पच्चीस, तीन सौ पच्चीस, इन दोनों में से जो कम हो उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बहुत आसान है। तो हम लोग पहले देखते हैं इनसे ज़्यादा है कि नहीं है। अच्छा, दो ठो में सेफ है कि नहीं है वो पता चल जाएगा, तो फिर देख लेंगे कि अगर बीस एम एम से कम है विक्षेप तो उसमें भी सेफ है, नहीं तो गड़बड़ है। विक्षेप निकालने के लिए देखिए, विक्षेप निकाला है ना एल बाई थ्री फिफ्टी, पचपन सौ बटा तीन सौ पच्चीस, सोलह दशमलव नौ। अब सोलह दशमलव नौ या बीस एम एम दोनों में जो ज़्यादा हो उससे कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। विक्षेप जो है उसके अंदर ही होना चाहिए, यानी सोलह दशमलव नौ के। तो बस विक्षेप जो निकाला गया है यहाँ पे देखिए, ये जो मैंने five by three eighty four dub, ये आपने सौ में पढ़ा होगा फार्मूला, आया है आपका दो दशमलव चार नौ छः सॉल्व करने पे, जो कि सोलह दशमलव नौ से काफ़ी कम है। मतलब आ रहा है जो विक्षेप वो दो दशमलव चार नौ छः है और जो सीमा है वो सोलह दशमलव नौ है, उसके अंदर है, इसलिए उसमें भी क्या है वो सेफ है। देखिए कितना आसानी से हो गया। आगे लिखा है, ध्यान दीजिएगा ज़रा, आगे लिखा गया है कि निम्नलिखित में से किसी एक भाग का उत्तर दीजिए। किसी एक भाग का पांचवा क्वेश्चन है, दस दस नंबर का है। बोला गया है विभिन्न प्रकार के स्तंभ आधारों के नाम लिखिए, स्लैब आधार के अभिकल्पन की विधि को समझाइए। विभिन्न आधारों के नाम मैंने बताया था, कॉलम बेस कितने टाइप के होते हैं, तीन टाइप के, स्लैब बेस, गसेटेड बेस और ग्रिलेज न्यू, तीन टाइप के होते हैं। फिर बोला है कि ये जो स्लैब आधार है उसके अभिकल्पन की विधि भी समझाइए। बहुत आसान है, इसको समझने से पहले हम तीनों बेस के बारे में बात कर लेते हैं। तीन बेस होते हैं स्लैब। कॉलम बेस क्या होते हैं दोस्त? कोई भी स्टील का कॉलम डायरेक्टली ज़मीन पर नहीं रखा जा सकता है, तो उसके लिए व्यवस्थाएं की जाती हैं। कैसी व्यवस्थाएं, फटाक से नीचे चल के हम लोग देख लेते हैं कौन कौन सी व्यवस्थाएं। मैं कुछ डायग्राम, ये सॉल्यूशन में नहीं था, ये मैंने अपने से जोड़ा है, आप इसको समझिएगा। पहला बेस होता है स्लैब बेस, स्लैब बेस, ठीक है। स्लैब बेस में क्या होता है देखिए नीचे, एक भूमितल है ये आपका, ये स्टील का आपका कॉलम है, इसके नीचे कंक्रीट का ब्लॉक यहाँ यूज किया गया है, ध्यान समझिएगा। कंक्रीट ब्लॉक में देखिए यहाँ एक प्लेट स्टील की ऐसे बिछाई गई है, स्लैब के ऊपर रखी गई है, और उस पर ये आपका आई सेक्शन है पूरा, ठीक है, ये आई सेक्शन है। आई सेक्शन को रखा गया है और उस ब्लेस प्लेट के ऊपर रखने के बाद जाहिर सी बात है रखोगे तो टिकेगा कैसे। तो देखो भाई साहब, ये एंगल ऐसे रखा गया है, इन पर ऐसे इधर, और एक साइड में एंगल ऐसे रखा गया है। इसको बोल्ट लगा के सीधे इसमें कस दिया गया है, देखिए इसमें बोल्ट लगा के इसको भी कस दिया गया है, और इस एंगल को इसमें जोड़ दिया गया है दोनों तरफ से। और आई सेक्शन का जो ये फ्लैंज वाला पार्ट है, ये फ्लैंज आई का, इसको भी एंगल लगा के ऐसे जोड़ा गया है गसेट प्लेट से, ठीक है। तो इस टाइप की जो व्यवस्था है ना, इसको कहते हैं हम लोग कि ये स्लैब बेस है, ठीक है।
स्लैब बेस है। अब स्लैब बेस है तो अब देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे देखिए इसमें पार्ट देखिए सबका दिखाया हुआ है। पार्ट क्या है, आधार प्लेट है। ये देखिए सबसे पहले कंक्रीट का ब्लॉक है, आधार प्लेट सही है। न्यू बोल्ट यानी फाउंडेशन बोल्ट है जो फाउंडेशन में कस दिया है। रिवेट जो लगे हैं किसमें कनेक्ट किए हैं एंगल को उससे। फ्लैंज एंगल है, ये क्लिट एंगल दिखाया गया है, ये I section दिखाया गया है। ये डायग्राम बना देंगे। अगर केवल टाइप पूछा होता है ना तो तीनों का नाम लिख के तीनों का डायग्राम बना देते फटाफट, आंसर आपको पूरा नंबर उसमें मिल जाता है। आप ज़रा देखिए दूसरा वाला कौन सा होता है स्लैब के बाद, दूसरा गसेट। देखिए उसके तुलना में ये थोड़ा अंतर है ना, बस तीनों में अंतर ये होता है ना कि स्लैब बेस जो है हल्के भार के लिए है, गसेट बेस उससे ज़्यादा भार के लिए, और ग्रिलेज बेस्ड उससे भी ज़्यादा भार के लिए। देखिए उसमें जो है ना स्लैब बेस के ऊपर केवल बेस प्लेट के ऊपर रख दिया गया था, इसमें देखिए ये I section जो है रखा गया है और उसको फिर यहाँ से ऐसे जोड़ करके मोटी सी प्लेट इसमें रिवेट वगैरह ऐसे लगा करके इनको ले जाके ऐसे जोड़ा गया है पूरा स्लैब बेस। मतलब ज़्यादा लोड जब हैवी लोड आ रहा हो तब उनको जोड़ा जाता है, तब किसकी मदद से जोड़ा जाता है बताइए, जोड़ा जाता है उनको गसेट प्लेट बेस के हिसाब से। और गसेट बेस में क्या है, I section है, गसेट प्लेट है और आधार प्लेट है, ठीक है। फ्लैंज एंगल आपने देख ही लिया, ये एंगल ले जाके इनको आधार प्लेट से जोड़ दिया, थोड़ा भारी लोड आए तो उसके लिए ठीक होता है। तीसरा होता है ग्रिलेज बेस्ड। ग्रिलेज में देख रहे हो भाई, कंक्रीट ब्लॉक के अंदर ना नीचे भी I section यहाँ रखे गए हैं, यहाँ भी I section रखे गए हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ इसके नीचे ये भी I section है, ये भी I section है एक ये, और इनके ऊपर ऐसे इंक्लाइंड I section रखे गए हैं ताकि जब लोड बहुत हैवी आए ना तो ये इस पर जाए, इन तीनों पर बांटे, फिर ये तीनों इस पर बांटे, मतलब काफ़ी बड़े एरिया पर लोड का डिस्ट्रीब्यूशन हो जाए। माने grillage based, grillage based foundation is used for very heavy loads, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि तीनों टाइप के फाउंडेशन क्या होते हैं और उनको किस आधार पे यूज करना है, इसका भी जिक्र मैंने नोट्स में कर दिया है, ठीक है। अब चलिए क्वेश्चन पर अपने आ जाते हैं। इनके अभिकल्पन के कुछ वो लिखा गया है, स्टेप लिखा गया है। आसान है अभिकल्पन के स्टेप, लेकिन आपको ये एग्जाम में बहुत रेयर है कि आए, आया ज़रूर है, आप इसको रट लीजिएगा। अब वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है, मैं किसी और में आएगा पहले तो मैं इसको समझा दूंगा, थोड़ा रटिएगा, बहुत आसान है, बहुत मुश्किल नहीं है। किताब से भी आप इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा, स्टेप थोड़ा समझाया, कोई न्यूमेरिकल पार्ट नहीं आएगा इससे, ठीक है। अब एक ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैंने एक लेक्चर में पढ़ाया भी नहीं है, ध्यान देखिए। एक समलंबाकार प्रतिधारक दीवार जिस पर क्षैतिज मृदा दाब लग रहा हो हेतु आधार अधिकतम न्यूनतम प्रतिबलों के लिए व्याख्या कीजिए आवश्यक। ये मैसोनरी का पार्ट है, ये पूरी तरह से जो नया सिलेबस आया उसमें हटा दिया गया है, केवल डिज़ाइन ऑफ स्टील है, मैसोनरी स्ट्रक्चर है ही नहीं है। पहले आता था तो उसमें आता था, इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको मैं समझाऊंगा, लेकिन झटके से थोड़ा सा इसको आप देख लीजिए। प्रतिधारक दीवार पर लोड कौन कौन से आते हैं, बस इतना जानिएगा ज़रा, कौन कौन से लोड आते हैं। तो ये एक मैसोनरी वॉल है, डैम है या वॉल है, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। ये दोस्त है वॉल, ठीक है, वॉल पर। इसको एक काम करिए, इस पर मुझे थोड़ा सेपरेट वीडियो बना दूंगा मैं एक, तो इसको थोड़ा ऐसे नहीं समझ पाएंगे आप केवल क्वेश्चन की मदद से। इसके लिए मुझे टाइम दीजिए, जिनके पास नोट्स होगा उनके पास तो गया होगा नोट्स में पूरा थ्योरी वगैरह के साथ में, इसको टाइम दीजिए, मैं किसी नेक्स्ट लेक्चर में इसको डिटेल में समझाऊंगा। आसान है लेकिन वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है, इसको समझाने में टाइम थोड़ा सा लगेगा मुझे। तो नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में बात करता हूँ। आई होप जितना पढ़ाया हूँ उसमें तो कोई डाउट होगा ही नहीं, आप सारा कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।